इस कहानी की शुरुआत में हमें शी जिलिंग नाम के एक वॉरियर को दिखाया जाता है, जो अपने छोटे से बेटे शिहाओ को गोद लिए गुस्से में वो महल की तरफ बढ़ रहे होते हैं। सैनिक उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं, मगर जीलिंग बहुत पावरफुल थे और वो अपनी पावर की मदद से एक एक करके सभी सैनिकों को मारते हुए आगे बढ़ रहे थे, क्योंकि उसके परिवार के लोग उसके बच्चे शिहाओ को मारना चाहते थे और उसकी बॉडी से सुप्रीम बॉम्ब निकाल लिया था। She युआन जीलिंग से कहता है कि तुम्हें हमारे परिवार के कल्याण के लिए अपने बच्चे की बलि देनी होगी। जीलिंग को इससे बहुत गुस्सा आता है और उससे फाइट करने लग जाता है। She युआन जीलिंग के बच्चे को मारने की कोशिश करता है, मगर जीलिंग अपने हाथों से तलवार पकड़ लेता है। अब वहाँ जीलिंग की वाइफ किन यिनिंग भी आ जाती है, जो भी जीलिंग के साथ मिलकर युआन पर हमला करने लगती है। युआन समझ गया था कि उनसे जीत नहीं पाएगा, इसीलिए अपनी लाइन पावर को एक्टिवेट करने लगता है। ये देखकर जीलिंग भी अपने ड्रैगन पावर की मदद से ड्रैगन को बाहर निकाल लेता है और किन यिनिंग भी अपनी पावर से उस ड्रैगन को और पावरफुल बना देती है, मगर ये सीन यही कट हो जाता है। फिर हम कुछ साल बाद स्टोन विलेज को देखते हैं, जो भगवान लियो द्वारा एक शील्ड से प्रोटेक्ट था, ताकि कोई भी ताकतवर जानवर स्टोन विलेज के लोगों को नुकसान न पहुंचा पाए। अगली सुबह स्टोन गांव के सभी बच्चों को स्टोन विलेज के मुखिया she यूनफेन आत्मरक्षा के लिए ट्रेन कर रहे होते हैं। वो सभी बच्चों से कहते हैं कि जल्दी उठकर कड़ी मेहनत करने से हमारी मांसपेशियां मजबूत होती है। उन सभी बच्चों में शिहाओ भी होता है, जो बड़ा हो गया था और वो काफी फुर्तीला और मेहनती था, क्योंकि जब मुखिया उस पर वार करते तो उनके वार को संभाल लेता, मगर जब वो जोंग बाओ पर हमला करते हैं तो उनके वार को संभाल नहीं पाता और नीचे गिर जाता है। इसीलिए मुखिया उसे कहते हैं कि भले शिहाओ तुमसे उम्र में छोटा हो, लेकिन वो सबसे मेहनती है। शिहाओ जोंग बाओ का मजाक उड़ाता है। मुखिया सभी बच्चों को बताते हैं कि हमारे आसपास का जंगल काफी बड़ा और असीम है, जहाँ कई प्राचीन जानवर निवास करते हैं, इसीलिए अगर तुम सभी मेहनत नहीं करोगे तो उन जानवरों से नहीं लड़ पाओगे। फिर हमें स्टोन विलेज के शिकारी योद्धाओं को दिखाया जाता है, जो छिपकर दो सर वाले अग्नि गेंडे पर नजर रख रहे थे ताकि उसका शिकार कर सके। आशान शिकारी दल के मुखिया शी लिंगू से कहता है कि एक गेंडा कई महीनों तक हमारे गांव की खाद्य आपूर्ति को पूरा कर सकता है और हम बच्चों के औषधीय स्नान के लिए इसके सार का इस्तेमाल कर पाएंगे। ये कहकर वो उस गेंडे पर हमला करने के लिए जाता है, मगर वो गेंडा लात मारकर उसे दूर फेंक देता है। ये देखकर शी लिंगू अपने सभी साथियों के साथ मिलकर उस गेंडे पर हमला करने लग जाते हैं और अपने परसे से उसे नीचे गिरा देता है। शी लिंगू सभी से कहता है कि ये गेंडा मरने वाला है। सब एक साथ मिलकर हमला करने लगते हैं, मगर तभी वहाँ ब्लू स्केल ईगल भी उस गेंडे का शिकार करने आ जाती है। गेंडा अपनी फायर पावर से उस पर हमला करता है, मगर उसे अपने पंजों में दबाकर ले जाने लगती है। ये देखकर आशान बहुत हैरान होता है कि ब्लू ईगल उनके इलाके में कैसे आ गई, क्योंकि वो कभी इस इलाके में शिकार करने नहीं आती थी। ईगल उस गेंडे को मारने के लिए ज़मीन पर रगड़ती है, जिससे ज़मीन पर आग लग जाती है। शीलिंगू अपने सभी साथियों के साथ छिपा होता है ताकि ईगल उन्हें देख न सके, मगर जब शी फेजियाओं के पाँव में आग लगती है तो ज़ोर से चिल्लाने लगता है, जिससे ईगल को उन सभी की मौजूदगी का पता चल जाता है और वो शी फेजियाओं पर हमला करने के लिए आती है। आशान शीलिंगू से कहता है कि मैं ईगल का ध्यान भटका लूँगा और वो ईगल को अपनी तरफ़ बुलाकर वहाँ से भागने लगता है, जिससे शीलिंगू अपने साथियों के साथ उसे मारने के लिए उसके पीछे भागने लगता है। तभी वहाँ ज्वालामुखी विस्फोट होने लगता है और ज्वालामुखी से आके गोले निकलते हैं, जिससे सब लोग बचकर भागने लगते हैं। ईगल भी वहाँ से भाग जाती है। फिर हमें कुछ समय के बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ शीलिंगू अपने साथियों के साथ उस मरे हुए गेंडे को लेकर स्टोन विलेज पहुँच जाता है। उन्हें देखकर मुखिया और सभी बच्चे बहुत खुश होते हैं। शीलिंगू सभी को बताता है कि पर्वत देवता क्रोधित हुए और उन्होंने ईगल को डरा दिया, जिससे हम इस गेंडे का शिकार कर पाए। सभी बच्चे अपने अपने पिता के पास जाते हैं। ये देखकर शियाओ दुखी हो जाता है, क्योंकि उसके माता पिता उसके पास नहीं थे। शी जिलिंग और किन यिनिंग उसे स्टोन विलेज छोड़कर चले गए थे। शिहाओ दुखी होकर बैठ जाता है और अपने मोम डैड को याद करने लगता है। मुखिया यून फेंग उसके पास आते हैं। मुखिया को देखकर शियाओ पूछता है कि मेरे माँ और पिताजी वापस कब आएँगे? तो यून फेंग उसे बताते हैं कि अब नहीं आएँगे, वो हमसे काफ़ी दूर चले गए हैं। शियाओ कहता है कि क्या वो मुझे नहीं चाहते? यून फेंग कहते हैं कि तुम उन्हें बहुत पसंद हो और वो उसे अपने साथ ले जाते हैं। फिर हमें दिखाया जाता है कि गाँव के सभी लोग एक पहाड़ के पास भगवान लियू से प्रार्थना करने के लिए जाते हैं। वहाँ पर यून फेंग भगवान लियू से प्रार्थना करते हैं कि आप हम सब स्टोन विलेज के निवासियों को आशीर्वाद दें कि हम सब बिजली और तूफ़ान से भी तेज हो और हम विपत्ति का सामना कर सके, जीवन और मृत्यु की परवाह करते हुए आगे बढ़ते रहे। आप हमें ऐसा आशीर्वाद दीजिए। अगले दिन सभी बच्चों को औषधीय स्नान कराया जाता है। यून फेंग बताते हैं कि इसमें दो सिंगों वाले राइनो गेंडे के सार से बनाई गई दवा डाली गई है, जिसे आप सभी को सहन करना होगा, जिससे आपकी हड्डियाँ जानवरों के समान मज़बूत हो जाएगी। शियाओ यूनफेंग से कहता है कि क्या हम औषधीय स्नान के बाद दूध पी सकते हैं? यूनफेंग कहते हैं कि हाँ, तुम चिंता मत करो, जितना चाहे दूध पी लेना। शियाओ कहता है कि ठीक है, मैं इसे सहन कर लूँगा। शीलिंगू कहता है कि शिहाओ वास्तव में प्रतिभाशाली है। वहाँ खड़ा एक और आदमी बताता है कि केवल यूनफेंग ने ही रून्स की शक्तियों में महारत हासिल की है। उसके बाद यूनफेंग अपनी शक्ति से उस औषधीय पानी को गर्म करते हैं, जिससे सभी बच्चों को काफ़ी जलन होती है और वो पानी से बाहर निकल आते हैं। लेकिन शियाओ पानी में ही रहकर उस सार की गर्मी को सहन करता है। फिर उस पानी में से उस दो सिरों वाले गेंडे का सांड निकलता है। यूनफेंग शियाओ से कहते हैं कि तुम इसे ग्रहण करो। शियाओ से ग्रहण करता है, उसे ग्रहण करते ही उसकी बॉडी का ताप बढ़ जाता है और उसमें गेंडे की पावर आ जाती है। वो उस भट्टी से बाहर निकलकर उसे अपने हाथों से ऊपर उठा लेता है। यह देखकर सभी लोग आश्चर्यचकित हो जाते हैं। यूनफेंग कहता है कि इस बच्चे से उम्मीद नहीं थी, इसकी बॉडी की तुलना पुराने युवा जानवरों से की जा सकती है। शियाओ यूनफेंग से पूछता है कि मैं अब दूध पी सकता हूँ। यूनफेंग कहते हैं कि तुम जितना चाहे उतना दूध पी सकते हो। फिर सभी बच्चे शियाओ के पास जाते हैं और कहते हैं कि तुम बहुत असाधारण हो, तुम ये कैसे करते हो? मगर जोंग बाओ को इससे जलन होती है क्योंकि उसे पसंद नहीं करता। उसके बाद शियाओ भगवान लियू को दूध चढ़ाता है और कहता है कि मेरा पसंदीदा दूध है, आप इसे पी सकते हो। साथ ही उन्हें यह भी कहता है कि परिवार के मुखिया यूनफेंग कहते हैं कि आपने स्टोन विलेज की रक्षा के लिए बलिदान दिया और मेरे माता पिता भी इसी गांव में रहते थे। क्या आप जानते हो कि वो कहाँ है? मैं उन्हें बताना चाहता हूँ कि मैं भी स्टोन विलेज की रक्षा कर सकता हूँ, पर मैं तो ये भी नहीं जानता कि मेरे माता पिता कैसे हैं। ऐसा कहकर वह रोने लग जाता है। She new नाम की एक छोटी लड़की उसके पास आती है। शिया उससे पूछता है कि तुम्हारा भाई पाई हो कहाँ है, तुम उसके पास जाओ। She new उसे बताती है कि वो अपने दोस्तों के साथ बड़े पक्षी का अंडा लेने गए हैं। शियाओ समझ जाता है कि पाई हो ब्लू ईगल का अंडा चुराने गया होगा, इसीलिए उसे कहता है कि तुम यूनफेंग के पास जाओ और वहाँ से पाई हो को रोकने के लिए चला जाता है। वही हमें डेजर्ट रॉक फॉरेस्ट में दिखाया जाता है कि पाई हो अपने दोस्तों के साथ ब्लू ईगल के घोंसले में उसका अंडा चुराने पहुंच गया था। पाई हो अपने दोस्तों से कहता है कि मैंने इतना बड़ा अंडा कभी नहीं खाया, इसे खाने के बाद मेरी ताकत शियाओ से भी ज्यादा हो जाएगी। मगर ब्लू ईगल को भी इस बात का पता चल जाता है कि कोई उसका अंडा चुराने आया है, इसीलिए वो तेजी से अपने घोंसले की तरफ बढ़ने लगती है। शिहाओ भी वहाँ पहुँच जाता है और सभी से कहता है कि तुम अंडा मत चुराओ, यहाँ से जल्दी भागो। मगर उनमें से कोई भी शिहाओ की बात नहीं मानते और वहाँ से अंडा लेकर चट्टान से नीचे उतरने लगते हैं। तभी वहाँ पर ईगल आ जाती है। ईगल अपने पैरों में एक सुअर फंसा कर लाती है जिसे ईगल बच्चों पर डाल देती है, मगर सभी बच्चे बच जाते हैं। फिर ईगल फेदर स्पाइक से उन पर हमला करती है जिससे रस्सी कट जाती है और सभी बच्चे अंडे के साथ नीचे गिर जाते हैं। फिर सब वहाँ से उठकर अंडा लेकर भागने लगते हैं। पाई हो कहता है कि हमें चट्टानों की तरफ भागना चाहिए जहाँ पर ईगल नहीं पहुँच पाएगा। तभी भागते भागते एक बच्चे के हाथ से अंडा छूट जाता है जिसे शियाओ पकड़ लेता है। शियाओ ईगल से कहता है कि मैं तुम्हारा अंडा वापस लौटा दूंगा, तुम मेरा पीछा मत करो, अगर तुम मेरा पीछा करते हो तो यह अंडा टूट जाएगा। मगर ईगल शियाओ का पीछा करना बंद नहीं करती। तो शियाओ सोचता है कि यह पक्षी तो हार ही नहीं मानना चाहता। शियाओ एक चट्टान से उछल कर उस ईगल की पीठ पर बैठ जाता है और नीचे खड़े बाकी के बच्चे ईगल को पत्थर मारने लग जाते हैं। तो शियाओ उन बच्चों से कहता है कि तुम वापस क्यों आ गए? तो बच्चे कहते हैं कि अगर तुम्हें कुछ हो गया तो हम मुखिया को क्या जवाब देंगे? ईगल बच्चों पर अपने फेदर से वार करने लग जाती है। तो शियाओ उन्हें बचाने के लिए सुअर को उनकी तरफ़ फेंकता है, जिससे बच्चे फेदर स्पाइक से बच जाते हैं। शियाओ को पास में एक जंगल दिखाई देता है, इसीलिए अपने सभी दोस्तों से कहता है कि हम सभी को उस तरफ़ जाना चाहिए, ईगल वहाँ नहीं आ पाएगी और वो डेजर्ट ऑफ़ मेजेस्टी की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। वहीं स्टोन विलेज में दिखाया जाता है कि शिलिंगु अपने साथियों के साथ बात कर रहे होते हैं, तभी मुखिया यूनफेंग शी न्यू के साथ वहाँ पर आ जाते हैं और सभी से कहते हैं कि बच्चे मुसीबत में हैं, क्योंकि शी न्यू ने उन्हें सब कुछ बता दिया था कि अंडा लेने गए थे। दूसरी तरफ़ सभी बच्चे डेजर्ट ऑफ़ मेजेस्टी में ईगल से बचकर भाग रहे होते हैं। शिया अपने दोस्तों से कहता है कि आगे गुफा है, हमें वहाँ छुपना होगा, मगर गुफा का गेट बंद होता है। शिहाओ जोंग बाओ को कहता है कि तुम ये अंडा पकड़ो, मैं गेट खोलता हूँ और शियाओ अपनी राइनो पावर की मदद से गेट पर पड़े पत्थरों को तोड़ देता है। सभी बच्चे गुफा के अंदर जाने लगते हैं, मगर बीटीवा नाम का लड़का नीचे गिर जाता है और ईगल लगातार उसकी तरफ़ बढ़ रही थी, मगर शियाओ उसे बचाकर गुफा के अंदर ले आता है। ईगल अपने पंखों से उन पर हमला करती है, जिससे वो सभी दूर गिर जाते हैं और शियाओ का हाथ एक पत्थर पर पड़ने की वजह से वहाँ एक प्रोटेक्टिव शील्ड एक्टिवेट हो जाती है, जिससे ईगल अंदर नहीं आ पाती। ये देखकर सभी बच्चे पूछते हैं कि ये क्या हुआ, तो शियाओ ने बताता है कि मुखिया ने कहा था कि हमारे गांव के पूर्वज बहुत बलवान थे, ये ऋण उनके द्वारा छोड़ा गया होगा। ईगल अपने जोरदार वार से उस शील्ड को तोड़ देती है और गुफा के अंदर आने की कोशिश करती है। तभी वहाँ यूनफेंग सभी शिकारियों के साथ आ जाते हैं। शीलिंगु और आशान साथ में मिलकर ईगल पर हमला करने लगते हैं। सभी बच्चे यूनफेंग के पास आ जाते हैं। जोंग बाओ ने कहता है कि मुझे अंडा नहीं चाहिए, उसे ईगल को वापस लौटा दो। यूनफेंग कहते हैं कि हम ऐसा नहीं कर सकते, ये अंडा भी हमारे लिए खतरा हो सकता है। आशान और शीलिंगु ईगल को रोके हुए हैं, हमें मौके का फायदा उठाकर गांव लौट जाना चाहिए। और वो सभी गांव की तरफ भागने लगते हैं, मगर ईगल को भी इस बात का पता चल जाता है, इसीलिए उनके पीछे जाती है। यूनफेंग बच्चों के साथ ईस्टर्न विलेज के एंट्रेंस पर पहुंच जाते हैं, मगर ईगल भी वहां आ चुकी थी, इसीलिए शीलिंगु और आशान उसे रोकने की कोशिश करते हैं और उसे नीचे गिरा देते हैं। ईगल सभी को अंदर जाने से रोकने के लिए अपनी पावर से पहाड़ को तोड़ देती है, जिससे यूनफेंग पर पत्थर गिरने लगते हैं, लेकिन वो शील्ड बनाकर खुद को बचा लेते हैं। मगर एक छोटा पत्थर अंडे को लग जाता है, जिससे उसमें दरार आ जाती है। फिर सब लोग गांव के अंदर चले जाते हैं। ईगल उन्हें रोकने की कोशिश करती है, तभी वहां पर शीलिंगु और आशान पीछे से उसके पंजे पकड़कर ज़मीन पर फेंक कर दोनों भी अंदर चले जाते हैं। गाँव का गेट छोटा होने की वजह से ईगल अंदर नहीं जा सकती थी। शीलिंगू मुखिया के पास जाता है और कहता है कि ईगल गाँव के बाहर है। ईगल गाँव के अंदर जाने की कोशिश करती है, तभी भगवान लियो की आत्मा शील्ड बनाकर ईगल को रोक देती है। मुखिया कहता है कि हमारा गाँव भगवान लियो द्वारा संरक्षित है, फ़िलहाल हम सुरक्षित हैं। आशान अपने बेटे पाई हो पर गुस्सा करता हुआ कहता है कि यह सब तुम्हारी वजह से हुआ। तभी वो अंडा टूट जाता है और उसमें से ईगल का बच्चा निकलता है। सब लोग ये देखकर चौंक जाते हैं, मगर वो ईगल बेबी पूरी तरीके से विकसित न होने की वजह से मर जाता है। सभी इससे दुखी होते हैं। पाई हो उस बेबी को यूनफेंग को दे देता है। यूनफेंग बताते हैं कि ईगल और स्टोन विलेज पहले से ही कट्टर दुश्मन रहे हैं। पाई हो माफ़ी मांगते हुए कहता है कि मैंने जानबूझकर नहीं किया, मुझे नहीं पता था कि ऐसा हो जाएगा। यूनफेंग उस बेबी ईगल को नीचे रख देते हैं। ब्लू ईगल को भी पता चल जाता है कि उसका बेबी मर चुका है, इसीलिए अपनी फुल पावर से स्टोन विलेज पर हमला करके उस शील्ड को तोड़ देती है। सभी इससे काफ़ी डर जाते हैं। ईगल अपने बेबी के पास आती है और उसे सुनकर देखती है। वो उसके मरने से काफ़ी दुखी होती है। तभी वहाँ लीफ में भगवान लियू की आत्मा आती है और उस बेबी ईगल को फिर से ज़िंदा कर देते हैं, जिससे ब्लू ईगल और बाकी सभी बहुत खुश होते हैं। यून फेंग कहते हैं कि भगवान लियू ने सिर्फ़ बेबी ईगल को नहीं बचाया, बल्कि उसे पुनर्जन्म दिया। फिर शियाओ बेबी ईगल के पास जाता है और कहता है कि तुम ठीक हो, मुझे आज के लिए वास्तव में खेद है, क्या आप मुझे माफ़ कर सकते हो? मैं वादा करता हूँ कि दोबारा ऐसा नहीं होगा। बेबी ईगल शियाओ को माफ़ कर देता है। फिर शियाओ उसे हाथ में उठाकर अपने साथ खेलने लगता है। तभी वहाँ पर एक आदमी भागकर मुखिया के पास आकर कहता है कि पहाड़ों के घातक जाल ज़्यादा पुराने होने की वजह से नष्ट हो गए हैं। मैं हाल ही में उन्हें ठीक करने की कोशिश कर रहा हूँ। मुखिया कहता है कि आखिरकार वह समय आ ही गया। फिर हमें जंगल के गहरे इलाके में पवित्र कब्र दिखाई जाती है, जिसकी तरफ़ एक प्राचीन लोयन बढ़ रहा होता है, मगर वो काफ़ी कमज़ोर हो चुका था और उसे बहुत सारे जानवर घेर लेते हैं। फिर अब हमें दिखाया जाता है कि शियाओ बेबी ईगल के साथ खेलता है और काफ़ी खुश होता है। वो यूनफेंग से कहता है कि अब से बेबी ईगल हमारे साथ रहेगा। यूनफेंग कहते हैं कि बेबी ईगल को भगवान ने फिर से ज़िंदा किया, इस वजह से ब्लू स्केल ईगल उसे भगवान लियो के पास छोड़ गई। शिहाओ बेबी ईगल के साथ खेलने लगता है और उसका नाम जीवन रखता है। तभी जीवन नीचे गिर जाता है। शिहाओ उसे उठाता है। उसे जीवन के गले में ब्लू लाइट चमकती हुई दिखाई देती है, जिसके बारे में उसे कुछ नहीं पता था। और वो जीवन से कहता है कि रोशनी आसमान के तारों से भी तेज है। यून फेंग बताते हैं कि ब्लू स्केल टेक्निक है, अगर तुम इसे सीखते हो तो तुम जानवरों की कई सारी ऐसी सीक्रेट ट्रिक को सीख जाओगे जिनके बारे में किसी को पता नहीं है। शिहाओ यूनफेंग की बात सुनकर एक पहाड़ के ऊपर कई दिनों तक ब्लू स्केल ट्रिक सीखने का अभ्यास करने लगता है। अब वो थोड़ा बड़ा हो चुका था और कई महीनों की प्रैक्टिस के बाद ब्लू स्केल ट्रिक को भी सीख गया, जिसे देखकर शियाओ के सभी दोस्त दौड़कर उसके पास आते हैं और उसे कहते हैं कि तुम हम सबसे अलग हो, इसीलिए तुम ब्लू स्केल टेक्निक सीख गए, क्या तुम हमें भी ये ट्रिक सिखा सकते हो? तभी वहाँ पर यूनफेंग भी आ जाते हैं, जो ये सोचकर काफी हैरान होते हैं कि शिहाओ ने इतनी छोटी सी उम्र में ब्लू स्केल पावर हासिल कर ली, इसीलिए वो बहुत असाधारण है। तभी उन्हें जंगल से आती हुई जानवरों की आवाजें सुनाई देती है और उन्हें पता चल जाता है कि पवित्र कब्र में प्राचीन शेर घायल हो चुका है और बहुत सारे दूसरे सोल बीस्ट उसे हासिल करने के लिए उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। इसीलिए शीलिंगु अपने शिकारी दल के साथ प्राचीन शेर को लाने के लिए निकल जाते हैं। शीलिंगु अपने शिकार दल के साथ वुडन बीच पर पहुंच जाता है, जहां से पुरानी कब्र कुछ ही दूर थी। इसीलिए शीलिंगु अपने साथियों से कहता है कि हमें सावधानी से आगे बढ़ना होगा। तभी उन्हें किसी के होने का एहसास होता है तो लिन यू जोर से कहता है कि कौन है वहाँ। पेड़ के पीछे शिहाओ था जो कि उनका छुपकर पीछा कर रहा था। वो पेड़ के पीछे से निकलकर सामने आता है और कहता है कि मैं बस यहाँ से गुजर रहा था। शीलिंगु को पता था कि शियाओ थोड़ा शरारती है और वो बेवजह कहीं नहीं जाता, इसीलिए उसे कहता है कि तुम जल्दी बताओ कि तुम यहाँ क्या कर रहे थे। शियाओ बताता है कि आज यूनफेंग मेरे मामा से प्राचीन शेर का खून लाने के लिए बोल रहे थे, ये बात मैंने सुन ली। मैं जानता हूँ कि आप ये जोखिम मेरे शुद्धिकरण समारोह के लिए उठा रहे हो और सबकी मदद करने के लिए मैं यहाँ आ गया। तो शीलिंगु शियाओ से कहता है कि तुम अभी छोटे हो और तुम्हें बड़ों के काम में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए, इसलिए तुम गांव लौट जाओ। शिहाओ शीलिंगु से कहता है कि अंकल आप मुझे अपनी मदद करने दो, मैंने ब्लू स्केल पावर टेक्निक सीखी है और मैं वादा करता हूँ कि इस बार मेरी वजह से कोई भी काम खराब नहीं होगा। तो आशान शीलिंगु से कहता है कि शिहाओ अकेला वापस कैसे जा सकता है, उसके लिए ज्यादा बेहतर यही होगा कि वो हमारे साथ रहे। शीलिंगु शिहाओ को अपने साथ चलने के लिए हाँ करते हैं और आशान से कहता है कि तुम्हें शिहाओ पर नजर रखनी होगी। शिहाओ ये सुनकर काफी खुश होता है और सभी से आगे चलता हुआ आशान को जल्दी चलने को कहता है। आशान शिहाओ को आगे दौड़ने से मना करता है। फिर सब लोग आगे बढ़ते हैं। हम देखते हैं कि बीफेंग नाम का व्यक्ति स्टोन विलेज के शिकारी दल और शियाओ पर नजर रख रहा था। तभी प्राचीन शेर के मकबरे की तरफ एक बड़ा पक्षी उड़कर जाता है। उसे देखकर सब लोग चौंक जाते हैं। शीलिंगु कहते हैं कि यह जरूर प्राचीन शेर के मकबरे से आकर्षित है या हमारे सिवा कोई और भी है, इसीलिए हम सभी को सावधान रहना होगा। आशान अपने चारों तरफ शियाओ को देखता है मगर उसे वो कहीं नहीं दिखाई देता। तो शीलिंगु से पूछता है कि शियाओ कहाँ है। तभी उन सब के आगे एक बहुत बड़ा जानवर आकर गिरता है, जिसे देखकर सभी लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। मगर वो देखते हैं कि जानवर मरा हुआ था जिसके ऊपर शियाओ खड़ा होता है। वो अपने साथियों से हंसकर कहता है कि अंकल जी मैं यहाँ हूँ। शीलिंगु जानवर को पास से देखते हैं और सभी को बताते हैं कि इसे किसी दूसरे जानवर ने मार डाला। हम सभी को सावधान रहना होगा। बी फेंग भी उनका पीछा करते हुए वहाँ पहुँच जाता है और उन पर अपनी नज़र बनाए रखता है। उसके बाद सभी लोग आगे बढ़ते हुए दो सोए हुए हाइना सोल बीस्ट के पास पहुँचते हैं, जो ज़मीन पर पड़े हुए थे। आशान एक हाइना सोल बीस्ट पर हाथ रखकर शीलिंगु से कहता है कि ऐसा लगता है कि यह अब साँसें नहीं ले रहा। तो शीलिंगु से हाइना सोल बीस्ट के पास जाने से मना करता है, मगर उसकी बात नहीं सुनता। तभी दोनों हाइना सोल बीस्ट उनके ऊपर हमला करने के लिए खड़े होते हैं, जिन्हें देखकर आशान अपने साथियों को लेकर वहाँ से भागता है। शीलिंगु उन्हें रोकने की कोशिश करता है, मगर उन्हें रोक नहीं पाता। सभी भागकर वुडन बीच के पास पहुँचते हैं। तभी शियाओ भागते हुए वहाँ रुक जाता है और सोचता है कि अगर हम ऐसे ही भागते रहे तो हम में से कोई नहीं बचेगा। आशान शियाओ से कहता है कि तुम लापरवाह मत बनो और यहाँ से जल्दी चलो। तो शियाओ कहता है कि आप लोग पुल पार करके दूसरी तरफ़ जाओ, इन्हें मैं रोक लूँगा। फिर शियाओ अपनी ब्लू स्केल पावर का इस्तेमाल करके हाइना सोल बीस्ट पर हमला करता है, जिससे वुडन बीस्ट टूट जाता है और हाइना सोल बीस्ट सहित शिहाओ एक खाई में गिर जाता है, मगर शियाओ तेज़ी से एक चट्टान पर लटक जाता है, लेकिन उसका हाथ चट्टान से फिसलता है और वो फिर से नीचे गिरने लगता है। इस बार भी वो चट्टान पर लटक जाता है और खाई में गिरने से बच जाता है। आशान शिलिंगो से कहता है कि हमें शिहाओ को बचाना चाहिए, क्योंकि वहाँ और कोई जंगली जानवर भी हो सकता है, हम उड़ भी नहीं सकते। तो शियाओ कहता है कि अंकल हमें ब्लू स्केल ईगल की मदद लेनी चाहिए, वो यहाँ आसानी से उड़ सकती है। फिर पूरा शिकार दल ईगल से मदद मांगने जाता है। शियाओ धीरे धीरे चट्टानों को पकड़ता हुआ ऊपर चढ़ जाता है, मगर उस खाई से दोनों हाइना सोल भी उड़कर ऊपर आने लगते हैं। उन्हें देखकर शियाओ सोचता है कि अब यहाँ रहना ठीक नहीं है, इसीलिए वहाँ से भागकर एक बड़ी चट्टान के पीछे छिप जाता है। उसे वहाँ प्राचीन शेर दिखाई देता है। तभी वहाँ पर दोनों हाइना सोल बीस्ट भी आ जाते हैं, जो शियाओ की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। तो शियाओ उनसे कहता है कि तुम मुझे घूरना बंद करो, नहीं तो मैं तुम पर अपनी ब्लू स्केल पावर से हमला करूँगा। तभी वहाँ पर गोरिल्ला दानव आ जाता है और उन दोनों हाइना सोल बीस्ट को पैरों से कुचल देता है और आगे चला जाता है। शियाओ सोचता है कि उन फेंग ने तो गोरिल्ला दानव के बारे में कुछ भी नहीं बताया था। फिर शिहाओ के पास एक फायर होन बेल दानव आ जाता है, जो काफ़ी गुस्से में था और वो ज़ोर से चिल्लाकर शिहाओ पर हमला करता है, लेकिन शिहाओ उसके हमले से बच जाता है। फिर बेल दानव और गोरिल्ला दानव आपस में लड़ने लग जाते हैं। ये देखकर शियाओ कहता है कि मैंने सुना है कि दोनों प्राचीन शेर और गोरिल्ला दानव आपस में एक दूसरे के दुश्मन है। तभी बेल दानव शिहाओ पर भी हमला करने लगता है। फिर वहाँ ब्लू स्केल ईगल आ जाती है, जिसे देखकर शियाओ कहता है कि ईगल आंटी, मैं यहाँ हूँ। ईगल शियाओ को अपने पंजों में पकड़कर ऊपर उड़ा लेती है। शियाओ ईगल से कहता है कि मुझे बचाने आने के लिए आपका धन्यवाद, अगर आप नहीं आती तो आज मैं मर जाता। फिर वहाँ पर प्राचीन शेर भी उठ खड़ा होता है, क्योंकि वो मरने का नाटक कर रहा था।
जिसे देखकर शियाओ ईगल से कहता है कि ऐसी प्राचीन शेर का नाटक था अपने प्रतिद्वंदी को पास लाने के लिए। फिर प्राचीन शेर अपनी शक्तियों से अपने चारों तरफ़ शील्ड बना लेता है। ईगल वहाँ से जाने लगती है, मगर वो प्राचीन शेर की शील्ड को पार नहीं कर सकी और शील्ड से टकराने की वजह से उसके पंजे से शिहाओ छूट जाता है। ईगल शिहाओ के नीचे गिरने से पहले उसे अपनी पीठ पर बिठा लेती है। फिर शेर अपनी पावर से बेल को उठाकर दूर फेंक देता है, जिसकी वजह से उसका एक सिंग टूट गया और ईगल को भी अपनी पावर से शील्ड के बाहर फेंक देता है और खुद मर जाता है। फिर शियाओ ईगल से पूछता है कि आंटी आप ठीक तो हैं? उसके बाद ईगल शिहाओ को अपनी पीठ पर बिठाकर प्राचीन शेर को पंजों में दबाकर स्टोन विलेज की तरफ़ जा रही थी। शिहाओ खुश होता है कि उन्हें प्राचीन शेर मिल गया। तभी अचानक ईगल की तबीयत खराब होती है और जियांग वन में हेरिटेज गुफा के पास गिर जाती है, क्योंकि प्राचीन शेर से लड़ाई के वक्त उसकी बॉडी में जहर चला गया था। शिहाओ उठकर ईगल के पास जाता है और कहता है कि आंटी को जहर दिया गया है, मैं गाँव जाकर किसी से मदद लाता हूँ। तभी ईगल को एक तीर आकर लगता है। शिहाओ कुछ समझ पाता, उससे पहले उसकी तरफ़ कई सारे तीर आते हैं जिन्हें रोकने के लिए वो ब्लू स्केल ट्रिक का इस्तेमाल करता है, मगर तभी एक और तीर ईगल के लगता है तो शिहाओ तीर चलाने वाले लोगों से पूछता है कि तुम कौन हो और स्टोन विलेज के इलाके में क्यों घुसे हो? तो बी फेंग जो शिहाओ और शिकारी दल का कब से पीछा कर रहा था, वो कहता है कि मैं तुम्हारा भाई हूँ और तुम मुझे प्राचीन शेर को सौंप दो, उसके बाद भैया तुम्हें घर जाने देंगे। शिहाओ कहता है कि मेरा कोई बदतमीज भाई नहीं है, प्राचीन शेर मेरा शिकार है, जिसे तुम लेना चाहते हो तो मैं तुमसे ज़रूर लड़ूँगा। बी फेंग हंसता है और अपने साथियों से कहता है कि तुम लोगों ने सुना, वह छोटा लड़का लड़ना चाहता है। सभी ये बात सुनकर हंसने लगते हैं। बी फेंग शियाओ से कहता है कि बी फेंग दादाजी तुम्हें बताएँगे कि कमज़ोर मज़बूत का भोजन कैसे बन जाता है। शिहाओ कहता है कि तुम सच में एक बेशरम लड़के हो। तो बी फेंग कहता है कि तुम एक निस्वार्थ व्यक्ति हो, मगर मैं कोई बकवास नहीं कर रहा हूँ। ईगल बी फेंग की तरफ़ देखकर ज़ोर से चिल्लाती है। शिहाओ ईगल से कहता है कि आंटी आप अच्छे से आराम करो, इन्हें मैं संभाल सकता हूँ। बी फेंग भी अपने साथियों से कहता है कि आप लोग इसके ऊपर हमला मत करना, मैं इसे कुछ संभाल लूँगा। और शियाओ के ऊपर हमला करने लगता है। शियाओ हमले को ब्लू स्केल ट्रिक से रोकता है और उसी ट्रिक का उपयोग करके बी फेंग पर हमला करता है, जिसकी वजह से बी फेंग दूर जाकर गिरता है और उसके हाथ में से उसके तीर कमान भी छूट जाते हैं। बिहाओ बी फेंग से कहता है कि कमज़ोर मज़बूत का भोजन बन जाता है, जैसे कि तुम, और अपनी ट्रिक से उसके ऊपर हमला करने के लिए तैयार हो जाता है। बी फेंग के साथ ही शिहाओ पर तीर चलाने लगते हैं तो बी फेंग उन्हें तीर चलाने से रोकता है और शियाओ के सामने घुटनों पर बैठकर गिड़गिड़ाने लगता है और कहता है कि मुझे मत मारो, मेरी तुमसे कोई दुश्मनी नहीं है, ये सब बेगांव की स्पीड ऑफ़ सेक्रीफाइस के कारण हुआ। उन्होंने मुझे प्राचीन शेर को पकड़कर लाने का आदेश दिया, मैं इसमें फेल नहीं हो सकता।
शियाओ से कहता है कि तुम्हारे गांव की स्पीड ऑफ सेक्रीफाइस कहाँ है? बीफेंग बताता है कि वो हमारे गांव में है और हमारे लौटने का इंतजार कर रहे हैं, कृपया तुम हमें जाने दो, हम यहाँ से जल्दी चले जाएंगे और जाने के बाद मैं उन्हें मना लूंगा। शिहाओ बीफेंग से कहता है कि ठीक है, तुम यहाँ से चले जाओ, पर तुम हमारे पत्थर गांव के इलाके में कभी मत घुसना। ये कहकर वो ईगल के पास जाने लगता है। बीफेंग उठकर अपने तीर कमान वापस लेकर सोचता है कि शियाओ काफी बोला है और उसके ऊपर फिर से हमला करता है, जिसे शियाओ रोक लेता है। बीफेंग अपने साथियों से कहता है कि तुम किसका इंतजार कर रहे हो, तुम भी तीर चलाओ और उसे मार दो। सभी मिलकर शियाओ पर तीर चलाने लगते हैं। शियाओ उनके हमले से बचता है और बीफेंग से कहता है कि तुम झूठ बोलते हो। बीफेंग कहता है कि भाई आज तुमको सबक सिखाएगा कि क्षेत्र की सीमाएं ताकत से निर्धारित होती है। अब तुम देखोगे कि तुम्हारा भाई फेंग कितना अद्भुत है और वो कई सारे तीर एक साथ चलाकर उसके ऊपर हमला करता है। ये देखकर ईगल फिर से खड़े होने की कोशिश करती है, मगर शियाओ से कहता है कि आंटी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बीफेंग समझ गया था कि शियाओ की हड्डियां काफी मजबूत है और वो अपने साथियों से कहता है कि उसकी कमजोरी ईगल है, इसीलिए सभी उस पर तीर चलाओ। मैं भी देखता हूँ कि वो इस दर्द को कैसे सहन करता है। शियाओ सभी के हमले को रोकने की कोशिश करता है। बिंग फेंग शियाओ से कहता है कि मैं एक भाई के रूप में तुम्हें आखिरी पाठ पढ़ाऊंगा और अपने पावर का यूज करके अपने पावरफुल तीर कमान को एक्टिवेट करता है और हवा में उड़कर शियाओ पर हमला करता है, जिसमें से एक तीर ईगल को लग जाता है और वो काफी तेज चिल्लाती है। ईगल की आवाज स्टोन विलेज के शिकारी दल के लोग सुन लेते हैं और वो पहचान जाते हैं कि आज ब्लू स्केल ईगल की है और शियाओ भी वहीं होगा, इसीलिए वो सब उन्हें बचाने के लिए ईगल की तरफ भागते हैं। वहीं बी फेंग और उसके सभी साथी ईगल को चिल्लाता देख जोर जोर से हंसते हैं। शियाओ को इस बात से काफी गुस्सा आता है और वो बी फेंग की तरफ दौड़कर जाता है और उसे मारने लगता है। शियाओ का गुस्सा इतना बढ़ जाता है कि वो अपनी ब्लू स्केल ट्री की मदद से बी फेंग को मार देता है। बी फेंग के साथी शियाओ से बदला लेने के लिए उसके ऊपर हमला करने लगते हैं। तभी शिकारी दल वहां पहुंच जाता है और उसके सभी साथियों को मार देता है। श्रीलिंगु शियाओ से कहते हैं कि चिंता मत करो, हम आ गए हैं। इन्होंने हमारे स्टोन विलेज के बच्चों पर अत्याचार करने की हिम्मत कैसे की? आशान शियाओ से कहता है कि चिंता मत करो, हमने उसकी हरकतें देखी थी, वो मर गया। तुम सच में महान हो, तुम सबका सामना अकेले कर सकते हो। तभी आसमान में से आवाज आती है कि मूर्ख स्टोन विलेजर, तुमने बीफेंग को मारने की हिम्मत की, अब मैं चाहता हूँ कि तुम इसके लिए भरपाई करो। तभी आसमान में गुलाबी रंग की रोशनी दिखाई देती है। आशान शिलिंगु से पूछता है कि यह क्या है। शिलिंगु आशान से कहता है कि यह बेगांव से बलिदान की भावना है, जल्दी करो और शियाओ को गांव वापस ले जाओ। शियाओ शिलिंगु से कहता है कि ईगल आंटी घायल हो गई थी, इस वजह से वो हिल डुल नहीं पा रही, तो मैं भी यहीं रहूंगा। शिलिंगु शियाओ से कहता है कि स्पीड की पावर भयानक है और अपने बाकी साथियों से कहता है कि तुम लोग जाओ और ईगल की रक्षा करो, मैं और आशान मिलकर स्पीड को रोकेंगे। तो स्पीड जो कि दिखने में एक बेट की तरह था, वो शिलिंगु और आशान पर हमला कर देते हैं। वो दोनों मिलकर भी स्पीड को नहीं रोक पा रहे थे, इसलिए शियाओ अपनी पावर का उपयोग करके उन्हें रोकने की कोशिश करता है। स्पीड अपनी पावर से शिलिंगु को नीचे गिरा देते हैं और कहते हैं कि चिंता मत करो, कोई यहाँ से भाग नहीं सकता और अपने पैर से शियाओ को कुचलने की कोशिश करते हैं, मगर शियाओ उसे रोक लेता है और शिलिंगु से कहता है कि मैं स्पीड को थामे रहूँगा, तुम सब पीछे हट जाओ। आशान ये देखकर शिलिंगु से कहता है कि शियाओ की तुलना स्पीड से की जा सकती है तो शिलिंगु कहते हैं कि ताकत के मामले में यह बराबर हो सकते हैं, लेकिन त्याग बहुत चालाक है। स्पीड हंसने लगता है। शियाओ उसके पैर के नीचे से निकलकर बाहर आ जाता है। स्पीड अपनी पावर से सभी को दूर फेंक कर शियाओ से कहता है कि तुम इतनी कम उम्र में ऐसा कर सकते हो, तुम वास्तव में दुर्लभ हो, इसीलिए मैं तुम्हें आगे नहीं बढ़ने दे सकता, मुझे तुम्हें मारना होगा। आशान स्पीड से कहता है कि तुम ज़्यादा अहंकारी मत बनो, हमारे गाँव की भावना भी यहाँ आ सकती है। तो स्पीड कहता है कि स्टोन विलेज की बलिदान की भावना गाँव से अभी तक बाहर नहीं निकल सकी और हंसने लगता है। तो शियाओ भगवान लियो को याद करता हुआ उनसे कहता है कि कृपया सभी को बचाने के लिए गाँव से बाहर आए। स्पीड कहता है कि कमज़ोर मज़बूत का भोजन बन जाता है, अपने भाग्य को स्वीकार करो, प्राचीन शेर अब मेरा है और अपनी पावर से उनके ऊपर हमला करता है। मगर तभी भगवान लियो अपनी पावर से स्पीड को मार देते हैं और सबकी जान बच जाती है। सभी फिर से स्टोन विलेज पहुँच जाते हैं। सभी लोग भगवान लियो के आगे हाथ जोड़कर खड़े होते हैं। यूनफेंग भगवान लियो से कहते हैं कि बे गाँव की स्पिरिट अब गिर गई है, अब उस गाँव में कोई संरक्षक भावना नहीं है और स्टोन विलेज के लोगों को बचाने के लिए भगवान लियो को धन्यवाद देते हैं। भगवान लियो कहते हैं कि ज़रूरत पड़ने पर आप सभी लोगों को नर्म रहने की ज़रूरत नहीं है, विपत्ति निकट आ रही है, इसीलिए अब यहाँ रुकना मुश्किल है। यूनफेंग लियो से पूछते हैं कि कैसी आपदा आने वाली है, तो लियो कहते हैं कि सवाल पूछने से मदद नहीं मिलेगी, तुम्हें गाँव के सभी लोगों को तैयार करना होगा आपदा से बचने के लिए। और शियाओ से कहते हैं कि तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं, बी फेंग बुराई करना चाहता था, इसमें उसकी गलती थी, तुम्हें खुद को दोष देने की ज़रूरत नहीं है। शियाओ लियो से कहता है कि मुझे अभी याद आया कि बी फेंग के माता और पिता भी है, उन्हें इस बात से ज़रूर दुख हुआ होगा कि वो मर गया, मगर मेरा आपसे एक सवाल है, क्या आप मुझे बता सकते हो कि मेरे मोम डैड कहाँ है? मगर लियो उसकी बात का जवाब नहीं देते, इस वजह से शियाओ काफ़ी दुखी होता है। यूनफेंग शियाओ से कहते हैं कि भगवान लियो अभी तुम्हें नहीं बता सकते, इनकी अपनी कोई मजबूरी होगी, मगर तुम्हारे मोम डैड अभी ज़िंदा हो सकते हैं, जब तक तुम ज़िंदा हो और मज़बूत बनो, उन्हें दोबारा देखने का मौका तुम्हें ज़रूर मिलेगा। शियाओ यूनफेंग से कहता है कि दादाजी चिंता ना करें, मैं निश्चित तौर पर कड़ी ट्रेनिंग करूँगा। शियाओ अकेले में बैठकर ध्यान लगाता है। यूनफेंग उसे बताते हैं कि प्राचीन काल की शुरुआत के बाद से मानव जाति के पूर्वज प्राचीन विरासत की हड्डियों के ढेर में है, जिसमें से एक रनर मिला और इस ऋण में सच्चे आदिकाल की ओरिजिनल पावर थी। उन पावर को पूरी तरह से समझने और उसका उपयोग करने के लिए रनर को शरीर में डाला जाना चाहिए और अपने खुद के सार के साथ फोर्ज करें। शरीर को स्वाभाविक रूप से हेवन और अर्थ के साथ मिश्रण करने की अनुमति देना जब तक दोनों एक नहीं हो जाते और इस तरह के दायरे को परिवर्तन रक्त क्षेत्र कहा जाता है। शिहाओ ध्यान से उठता है और अपनी पावर से एक पहाड़ की चोटी तोड़ देता है, क्योंकि अब उसकी पावर और बढ़ चुकी थी। शिहाओ यूनफेंग से कहता है कि क्या परिवर्तन रक्त क्षेत्र अत्यंत शक्तिशाली था। यूनफेंग शिहाओ से कहते हैं कि यह साधना पथ पर पहला कदम है, लेकिन ज्यादातर लोग अपने जीवन में इस मुकाम तक नहीं पहुंच पाए। आज तुम्हारा शुद्धिकरण है, तुम्हारी बॉडी को परिवर्तन रक्त के दायरे में उठाने के लिए हमारे पूर्वजों से चली आ रही औषधीय भट्टी के साथ मिली दवा और साथ ही प्राचीन शेर की आत्माओं से बनी दवा शुद्धिकरण गुणों को अधिकतम करने के लिए जरूरी है। एक बार अगर शुद्धिकरण की प्रक्रिया चालू हो गई तो उसे बीच में नहीं रोक सकते। ऐसा करने से यह तुम्हारी हड्डियों की जड़ों को नुकसान पहुंचाएगा। क्या तुम तैयार हो? शियाओ कहता है कि मैं जल्द से जल्द अपने मोम डेट से मिलना चाहता हूँ, इसीलिए मैं हर काम के लिए तैयार हूँ। और वह जल्दी से सार वाले कुंड में बैठ जाता है। वहीं जंगल में शेनचू, गोरेया, क्योंक्यूई और वे बंदर सभी जानवर और पक्षी पहाड़ के खजाने के लिए आपस में लड़ते हैं। अब हम देखते हैं कि शिहाओ विशाल पत्थर की मूर्ति विरासत गुफा खंडर के अंदर होता है, जो प्राचीन शेर की शक्तियां अपने अंदर लेने के लिए सार वाले पानी में नहा रहा होता है, जहां यूनफेंग, शिलिंगो और आशान भी थे। यूनफेंग के हाथ में एक चमकता पत्थर होता है, जिसके बारे में वो कहते हैं कि शिहाओ की शुद्धिकरण अभी चल रही है। अगर वो प्राचीन शेर के सार को पूरी तरह से अपनी आत्मा से मिला सकता है तो ये उसके लिए बहुत उपयोगी होगा। इतना ही नहीं, एक प्राचीन सिंह के हृदय के साथ इसने प्राचीन शेरों के पवित्र खजाने को भी पीछे छोड़ दिया। शिहाओ की क्षमता के साथ उसे खजाने को समझने का मौका मिलना चाहिए था। वहीं हम पहाड़ों की गहराई में महान जंगल को देखते हैं, जहाँ वे बर्ड वे बंदर पर हमला करती है। वे बंदर कहता है कि जो भी पहाड़ के खजाने को हड़पना चाहता है वो रास्ते से हट जाओ, वरना मैं उसे मार डालूंगा। क्योंकि भी वे बंदर पर हमला करती है। वो उसके हमले को रोकते हुए उसे कहता है कि पहाड़ का खजाना मेरा है और उसे नीचे गिरा देता है। क्योंकि फिर से वे बंदर पर हमला करती है, मगर वे बंदर उसे फिर से दूर फेंक देता है। तभी पहाड़ फटता है और उसके अंदर से खजाना निकलता है, जिसे लेने के लिए क्योंकि आगे बढ़ती है, मगर वे बंदर फिर से उसे रोक लेता है। तभी पहाड़ के अंदर से रेड बर्ड निकलती है, जो सभी से कहती है कि पहाड़ का खजाना तुम्हारा नहीं है। गोरैया वे बर्ड से कहती है कि तुम मेरी उम्मीद से ज्यादा होशियार हो, हम दोनों मिलकर साथ काम कर सकते हैं और पहाड़ के खजाने को आधा बांट सकते हैं। वे बर्ड उसे कहती है कि इस दुनिया में ऐसा कोई प्राणी है जिसे तुमने कभी धोखा नहीं दिया हो। तभी वे बंदर पहाड़ के खजाने को ले लेता है, मगर क्यों के हमले से उसके हाथ से खजाना छूट जाता है, जिसे वे बर्ड ले लेती है। गोरैया वे बर्ड के ऊपर हमला करती है, जिस वजह से खजाना उसके पंजे से छूट जाता है और क्योंग उसे अपने मुँह में ले लेती है। गोरैया फिर से उससे खजाना छीन लेती है, मगर वे बंदर उसके ऊपर हमला करता है, जिसकी वजह से खजाना नीचे गिर जाता है। तभी ज्वालामुखी फटने लगती है। वे बर्ड कहती है कि महान जंगल हमारे ज़रिए नष्ट कर दिया जाएगा। तो क्यों कहती है कि इस जंगल को तोड़ो और नष्ट करो, ताकि पहाड़ के खजाने के बारे में जानने वाले जीव जितने कम हो, हमारे लिए उतना ही अच्छा होगा। और सब कुछ खत्म करने के लिए बस आग का उपयोग करो। तो गोरैया कहती है कि तुम्हारी बात सही है, मुझे भी इसमें शामिल होने दो। यहाँ मौजूद सभी जातियों और प्राणियों को मारते हैं। दोनों मिलकर अपनी पावर से जंगल को नष्ट करने लगते हैं। वे बर्ड दोनों से कहती है कि ये सब अभी रोक दो। मैंने नहीं सोचा था कि तुम लोग नरसंहार करने के बारे में सोच रही हो। वे बंदर सभी से कहता है कि मेरे सामने से हट जाओ और अपनी पावर स्टिक को ज़मीन पर ठोकता है, जिसकी वजह से पहाड़ का खजाना हवा में उछल जाता है। सभी उसे लेने के लिए ऊपर उछलते हैं। वहीं ज्वालामुखी फटने की वजह से सभी जगह लावा की लहरें फैल जाती है और बहती हुई स्टोन विलेज तक पहुँच जाती है। ये देखकर सभी लोग काफ़ी डर जाते हैं और सभी वहाँ से भागने लगते हैं। तभी भगवान लियू सभी से कहते हैं कि हमें यहाँ से जाना होगा, क्योंकि विलुप्त होने की आपदा आ रही है। इसीलिए मैंने ट्रांसमिशन लाइन को एक्टिवेट कर दिया है। अब स्टोन विलेज को यहाँ से हटाना होगा, इसे और नहीं टाला जा सकता। वहीं विशालकाय पत्थर की मूर्ति के यहाँ भी लावा जमा हो जाता है और वो जगह हिलने लगती है। तो यून फेंग शीलिंगु से कहते हैं कि ये जगह लगभग ढह गई है, तुम सभी को जल्दी से सुरक्षित स्थान पर ले जाओ, मैं शिहाओ के साथ रहूँगा। शीलिंगु कहता है कि हम इस भट्टी को वापस ले जा सकते हैं, इससे शिहाओ के शुद्धिकरण में देरी नहीं होगी। तो यून फेंग कहते हैं कि हम ऐसा नहीं कर सकते, शिहाओ अब शुद्धिकरण के इम्पोर्टेंट स्टेज पर है और भट्टी को इस तरह लापरवाही से हिलाने से शिहाओ की शुद्धि समाप्त हो सकती है, जिसके परिणाम विनाशकारी होंगे। इसीलिए तुम लोग पहले वापस जाओ। अगर मैं वापस नहीं आया तो शीलिंगु परिवार और गाँव का नया मुखिया होगा। शीलिंगु आशान के साथ वहाँ से चला जाता है। यूनफेंग जियून को भी वापस जाने को कहते हैं, मगर वो जाने से मना करता है। तभी मूर्ति गिरने लगती है। यूनफेंग कहते हैं कि यह तो बहुत बुरा हुआ, शिहाओ का शुद्धिकरण अपने सबसे महत्वपूर्ण क्षण तक पहुँच गया था और वो जियून की पीठ पर बैठ जाते हैं। जियून वहाँ से उड़कर मूर्ति के पास जाता है। यूनफेंग उसे कहते हैं कि शिहाओ की शुद्धि अभी तक खत्म नहीं हुई, इसीलिए जहाँ तक संभव हो वहाँ तक हम इस मूर्ति को गिरने नहीं दे सकते और अपनी पावर से मूर्ति को गिरने से रोकते हैं। वहीं शियाओ देखता है कि प्राचीन शेर का सार पानी से बाहर आ गया है और वो शियाओ के पास से जाने लगता है। तो शियाओ अपनी पावर से उसे पकड़ लेता है, जिस वजह से सार की शक्तियाँ शियाओ के अंदर आने लगती है और वहाँ काफ़ी तेज रोशनी निकलती है। शियाओ ज़ोर से चिल्लाता है क्योंकि जब प्राचीन शेर की पावर उसके अंदर जा रही थी तो उसे काफ़ी तकलीफ़ होती है। जब वो भट्टी से बाहर आता है तो उसे अपने अंदर पहले से ज़्यादा पावर का फील होता है और वो काफ़ी खुश होता है। इस बारे में शियाओ यूनफेंग से कहता है कि ऐसा लग रहा है कि मैंने इस प्रक्रिया को पूरा कर लिया।
मगर वो देखता है कि यूनफेंग वहाँ नहीं है। तभी वहाँ पत्थर गिरने लगते हैं और जगह हिलने की वजह से भट्टी शियाओ से टकराती है और वो उसके साथ बाहर की तरफ धकेलता हुआ जाता है, पर वो भट्टी को नीचे गिरने से रोक लेता है और यूनफेंग और जियोन को आवाज लगाता है। यूनफेंग शियाओ से कहते हैं, क्या तुम्हारा शुद्धिकरण सफल रहा? तो शियाओ कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पास असीमित शक्ति है। यूनफेंग उसे कहते हैं कि जल्दी करो, ये जगह लगभग ढह गई है, हमें यहाँ से निकलना होगा। शियाओ दवा भट्टी को उठाने लगता है तो यूनफेंग उसे कहते हैं कि दवा भट्टी पर ध्यान मत दो और जल्दी आओ। तो शियाओ कहता है कि मैं जल्दी नहीं कर सकता, ये भट्टी पूर्वजों का खजाना है। और उस भट्टी को उठाकर जियोन से कहता है कि इसे उठाने में मेरी मदद करो और उस भट्टी को जियोन की तरफ फेंक देता है। जियोन भट्टी को अपने पंजों से पकड़ लेता है। शियाओ भी उछलकर जियोन के ऊपर बैठ जाता है। जियोन उड़कर गांव की तरफ जाता है। शियाओ जंगल को जलता देख यूनफेंग से पूछता है कि बड़ा जंगल ऐसा कैसे हो गया। तभी पत्थर की इमारतें गिरने लगती है। जियोन उससे बचता हुआ स्टोन विलेज की तरफ जाता है। शियाओ भी रास्ते में आ रही मूर्तियों को अपनी पावर की मदद से तोड़ता हुआ जियोन के लिए रास्ता बनाता है। जोंग बाओ शियाओ और यूनफेंग को जोर से आवाज लगाकर उनसे कहता है कि जल्दी से हमारे पास आओ, क्योंकि वो सब भगवान लियू के सुरक्षा घेरे में थे। शियाओ कहता है कि हमें काफी देर हो चुकी है, तो जियोन जल्दी से उड़कर भगवान लियू के सुरक्षा घेरे में चला जाता है। भगवान लियू सभी को स्टोन विलेज से कहीं और ले जाते हैं। शियाओ और सभी एक नए स्टोन विलेज में पहुंच जाते हैं, मगर लोगों को पता नहीं होता कि वो कहाँ है, लेकिन उन्हें वो जगह काफी पसंद आती है क्योंकि वो गांव नदी और जंगल में था, जिसकी वजह से वहाँ कई सारे जानवर भी थे। सभी लोगों की जान भगवान लियू ने बचाई थी, इसीलिए सभी लोग भगवान लियू को धन्यवाद देते हैं। शिहाओ चौंक जाता है और यूनफेंग से कहता है कि पत्थर गांव अब महान जंगल में नहीं है। यूनफेंग बताते हैं कि स्टोन विलेज के पूर्वज महान जंगल में पैदा हुए थे और बड़े जंगल में पले बढ़े, मगर बड़ा जंगल अब नष्ट हो गया। हमारी जड़ की नसें भी क्षतिग्रस्त हो चुकी है। शिलिंगू कहता है कि हम स्टोन विलेज से आए थे तो गांव कहाँ है? तभी गांव का एक व्यक्ति कहता है कि जहाँ कहीं भी स्टोन विलेज के घर है वो जगह स्टोन विलेज जैसी है। एक बच्चा नदी में देखकर सभी से कहता है कि इस झील की मछली कितनी मोटी है, शायद ये बच्चों के विकास के लिए ज्यादा अच्छी होगी। यूनफेंग कहते हैं कि आप लोग जो कह रहे हैं वो सब सच है, आइए पहले मन को शांत करें। और शिलिंगो से कहते हैं कि किसी को फिर से चेक करने के लिए भेजो, अगर बड़ा जंगल पूरी तरह से निर्जन है तो हम यही रहेंगे। तो शिहाओ यूनफेंग से कहता है कि मैं वापस से स्टोन विलेज जाना चाहता हूँ। तो आशान उसे कहता है कि तुम चिंता मत करो, तुम्हें तब तक इंतजार करना होगा जब तक कि सब कुछ पहले की तरह ठीक नहीं हो जाता। यूनफेंग शियाओ से कहते हैं कि तुम ऐसा नहीं कर सकते, अब वहाँ वापस जाना बहुत खतरनाक है। तो शियाओ कहता है कि बड़े जंगल में ये सब कुछ ऐसे अचानक से हुआ तो मुझे डर है कि कहीं मेरे मोम डैड मुझे वहाँ लेने आएंगे और अगर मैं उन्हें वहाँ नहीं मिला तो वो बहुत चिंतित होंगे, इसीलिए मैं वहाँ जाकर वापस आऊंगा।
और मेरे मोम डेट के लिए नए स्टोन विलेज तक आने के लिए रास्ता छोड़ दूँगा। तो यूनफेंग उसे कहते हैं कि ठीक है, तुम अब वो नहीं रहे जो तुम पहले हुआ करते थे, लेकिन तुम्हें जल्द से जल्द वापस आना होगा। शियाओ कहता है कि चिंता मत करो और जीवन की पीठ पर बैठकर वहाँ से चला जाता है। काफ़ी देर के बाद शिहाओ जीवन के साथ स्टोन विलेज पहुँचता है, जो पूरी तरह से जलकर खत्म हो गया था। शिहाओ जीवन की पीठ से नीचे उतरकर चारों तरफ़ देखने लगता है और अपनी पावर से एक पत्थर पर कुछ निशान छोड़ देता है ताकि उसके मोम डेड नए स्टोन विलेज को ढूंढ ले। तभी स्टोन के मलबे के नीचे से एक हाथ निकलता है, जो कि एक बड़े जानवर का होता है और वो एक छोटे से वही बंदर के बच्चे को वहाँ रखता है। शिहाओ दौड़कर बेबी वही बंदर के पास जाता है और बंदर को देखकर कहता है कि पूरी तरह से जख्मी हो गया है, इसका पूरा शरीर बालों वाला है। फिर उसे प्यार से सहलाने लगता है और उसका नाम माओ की रखता है। तभी एक लड़की दूर खड़ी ये सब देख रही थी। वो शियाओ के पास आती है और उसे कहती है कि बेवकूफ़, उन्हें वे बंदर कहते हैं। शिहाओ उस लड़की से पूछता है कि तुम कौन और किस गाँव से हो, मगर वो लड़की जिसका नाम हुआ लिंगर था वो कुछ नहीं बोलती और इतराकर वहीं टहलने लगती है। तो शियाओ कहता है कि तुम अभी भी चुप हो तो मैं भी तुम्हें जवाब नहीं दूँगा। हुआ लिंगर कहती है कि चार बड़े प्राणी जंगल के खजाने के लिए आपस में लड़ते हैं, जिसकी वजह से महान जंगल नष्ट हो गया और वे बंदर उन अपराधियों में से एक है। तुम उस बंदर को मुझे दे दो। तो शियाओ कहता है कि इसे तुम्हें क्यों देना चाहिए? हुआ लिंगर नाराज़ होकर शियाओ से कहती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे ना कहने की, क्या तुम जानते हो कि मैं कौन हूँ? तो शियाओ कहता है कि तुम एक झूठी औरत हो। हुआ लिंगर शियाओ से कहती है कि तुम रहने दो छोटे लड़के, तुम बस इस बंदर की कीमत बोलो, मैं इसे खरीद लूँगी। और उसके सामने पैसों की एक थैली फेंक कर कहती है कि क्या तुमने अपने जीवन में इतना पैसा देखा है? तो शियाओ पैसों की थैली के पास जाकर उन्हें देखकर कहता है कि इन चट्टानों के टुकड़ों का क्या किया जा सकता है। यह सुनकर हुआ लिंगर चौंक जाती है और शियाओ से कहती है कि क्या तुम बेवकूफ़ हो, तुम आमतौर पर चीजें कैसे खरीदते हो? तो शियाओ बताता है कि मैं चीजें पशु के दूध के बदले खरीदता हूँ। हुआ लिंगर कहती है कि इन पैसों से तुम अपना पूरा गाँव खरीद सकते हो। तो शियाओ उसे कहता है कि तुम मेरा पीछा करना बंद करो, मगर ये बंदर वास्तव में एक सर्वोच्च प्राणी है, तो मैं इसे अपना पालतू बनाना चाहता हूँ और वहाँ से जाने लगता है। हुआ लिंगर कहती है कि गाँव के लड़के, इसको पालतू बनाने का कोई मतलब नहीं है, मगर शियाओ उसकी बात नहीं सुनता। तो हुआ लिंगर अपनी फायर पावर से शिहाओ पर हमला करती है, मगर उसके हमले से बच जाता है और हुआ लिंगर से कहता है कि झूठी औरत, तुम लोगों पर छिपकर हमला करती हो। लेकिन हुआ लिंगर उसकी बात नहीं सुनती और उसे कहती है कि वह बंदर मुझे सौंप दो।
और फिर से हमला करती है। तो शियाओ से कहता है कि ये मैं भी कर सकता हूँ और अपनी पावर का उपयोग करके वो भी हुआ लिंगर पर हमला करता है और उसके वार को रोक लेता है। हुआ लिंगर ये सब देखकर और ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और शियाओ से कहती है कि अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगी और अपनी पावर का उपयोग करते हुए ऊपर उड़ती है और उसके पंख निकल आते हैं। तो शियाओ से कहता है कि तुम भी उन्हीं चार राक्षसों में से एक हो, तभी तुम ऐसे पंख उगा सकती हो। हुआ लिंगर बताती है कि तुम उन्हीं चार राक्षसों में से एक हो और उसके ऊपर तेज़ी से हमला करती है, मगर शियाओ उसके वार से बचता हुआ उसके ऊपर हमला करता है। शियाओ के हमले से हुआ लिंगर दूर जाकर गिरती है। शिहाओ बेबी वे बंदर से कहता है कि अब हम चलते हैं और फायर लेडी को नजरअंदाज करें। हुआ लिंगर उससे कहती है कि तुम नहीं जा सकते। तो शियाओ कहता है कि क्या तुम फिर से लड़ना चाहती हो? हुआ लिंगर रोने लगती है और अपने मास्टर को याद करते हुए कहती है कि I am sorry teacher, मैं पूरी तरह से गाँव के एक लड़के से हार गई। अब मेरे पास वे बंदर को ले जाने का कोई तरीका नहीं है। शियाओ लिंगर को रोता देख उसके पास जाता है और उसे कहता है कि तुम रो क्यों रही हो? तो वो बताती है कि वे बंदर को मेरे पास छोड़ दो, मगर शियाओ से देने से मना करता है। लिंगर रोते हुए नीचे बैठ जाती है और शियाओ से कहती है कि तुम इसे मुझे दे दो तो मैं तुमसे हर बात का वादा करती हूँ। शियाओ से बताता है कि मैंने तुमसे झूठ बोला, मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, मैं वे बंदर के बारे में सब कुछ जानता हूँ। माओ की वो कोई साधारण राक्षस नहीं है, मैं इसे वापस गाँव ले जाऊँगा इसके गाँव को ठीक करने के लिए। तो हुआ लिंगर कहती है कि वे बंदर ने पूरे महान जंगल को नष्ट कर दिया, फिर भी तुम इसे ठीक करना चाहते हो। शियाओ बताता है कि इन सब के बारे में परिवार के मुखिया यूनफेंग तय करेंगे, मगर मुझे लगता है कि ये बंदर अभी बहुत प्यारा है और हुआ लिंगर को जल्दी से खड़े होने को कहता है और उसके हाथ में बेबी वे बंदर को देता है। तभी वहाँ यूनिकॉर्न हॉर्स का एक रथ हवा में उड़ता हुआ आता है, जिसे देखकर शियाओ लिंगर के आगे खड़ा हो जाता है और रथ चलाने वाले आदमी से पूछता है कि तुम कौन हो? तो हुआ लिंगर के आगे झुककर कहता है कि तुम्हारे पिता तुम्हारे लिए चिंतित है, इसीलिए जल्दी चलो। हुआ लिंगर वे बंदर को शियाओ को देती है और अपने सर्वेंट से कहती है कि मेरे पिता मुझे अकेला कब छोड़ेंगे? तो वो कहता है कि आपके पिताजी ने कहा है कि भले ही आप दुनिया के किसी भी कोने पर चली जाओ, पर वो आपको ढूंढ लेंगे। शियाओ हुआ लिंगर से पूछता है कि क्या तुम्हारा नाम महामहिम है? तो वह लिंगर हंसती है और कहती है कि तुम सच में मूर्ख हो, मैं वापस आऊँगी, तुम बंदर का इलाज करो। और रथ पर चढ़कर कहती है, नहीं तो मैं इसके लिए तुम्हें जिम्मेदार ठहराऊँगी। तो शियाओ कहता है कि तुम मुझे हरा नहीं सकती, तो तुम मुझे जिम्मेदार कैसे ठहरा सकती हो? हुआ लिंगर कहती है कि गंदे लड़के, जब हम दूसरी बार मिलेंगे तो मैं तुम्हारे ऊपर दया नहीं करूँगी, और वहाँ से चली जाती है। गंदे लड़के। शियाओ सोचता है कि जिसके मन में दया है सिर्फ़ मैं हूँ, वो तो इसे मारना चाहती थी और फिर से अपने मोम डेड को मिस करता है। वहीं शियाओ नए स्टोन विलेज में पहुँच जाता है। सभी गाँव वाले और शियाओ भगवान लियो के आगे खड़े होते हैं। भगवान लियो वे बंदर को ठीक करने की कोशिश करते हैं। शियाओ लियो से पूछता है कि क्या माओ क्यू ठीक हो सकता है? तो लियो बताते हैं कि माओ के जीवन के बारे में चिंता करने की कोई बात नहीं है, लेकिन उसका शरीर बेहद नाजुक है, उसकी आत्मिक चेतना।
धीरे धीरे क्षीण हो रही है। मुझे डर है कि उसका ठीक होना मुश्किल है, मगर याद रखो कि वे बंदर के अतीत को इससे गुप्त रखना होगा ताकि यह सभी के लिए खतरा नहीं बने। यूनफेंग सभी गांव वालों से कहते हैं कि शियाओ ने खुद देखा है कि बड़ा जंगल पूरी तरह से नष्ट हो गया है। अब से यह स्थान नया स्टोन विलेज है। सभी लोग यहाँ से जाओ। कल शिकारी दल पूरी जगह घूमकर यहाँ की स्थिति का पता लगाएगा। सभी गांव वाले वहाँ से चले जाते हैं। यूनफेंग शियाओ से कहते हैं कि तुम अपने माँ और पिता के बारे में फिर से सोच रहे हो और वो शिहाओ को एक पत्थर दिखाते हैं जिसे देखकर शियाओ कहता है कि यह क्या बकवास है। तो यूनफेंग बताते हैं कि यह प्राचीन शेर की हड्डी का खजाना है जिसके अंदर रूनिक गतिविधि अभी भी है। इस प्राचीन शेर की ट्रिक को अपने दिल में हमेशा रखना। शियाओ कहता है कि मुझे कुछ समझ नहीं आया। तो यूनफेंग कहते हैं कि उत्तेजित मत हो, धीरे धीरे तुम्हें सब कुछ समझ में आ जाएगा। इससे भविष्य में तुम्हें बहुत लाभ होगा। शियाओ कहता है कि दादा मुझे सच बताओ, क्या मेरे मोम डैड मुझे नहीं चाहते हैं? तो यूनफेंग कहते हैं कि फालतू की बातें मत करो, वो अभी भी तुम्हारे बारे में सोचेंगे। शियाओ कहता है कि लेकिन बड़ा जंगल तो नष्ट हो गया, फिर अब वो मेरे पास क्यों नहीं आते? आज मुझे एक बाहरी व्यक्ति मिला, उसके पिता ने उसे कहा कि वो दुनिया के किसी भी कोने पर चले जाएं, वो उसे ढूंढ लेंगे। तो क्या मेरे मोम डैड मुझे याद नहीं करते? ये सुनकर भगवान लियू कहते हैं कि तुम्हारे मोम डैड को ऐसी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है जिसे आम लोग सहन नहीं कर सकते। तो शियाओ कहता है कि भगवान लियू, क्या आप जानते हैं कि मेरे मोम डैड कहाँ है? आप मुझे बताओ। लियू कहते हैं कि सब कुछ तुम्हारी आध्यात्मिक जागरूकता में है, जब तुम्हें याद आने लगेगा तो तुम सब कुछ समझ जाओगे। शियाओ कहता है कि मुझे याद नहीं है, कृपया आप मेरी मदद करें। तो भगवान लियू अपनी पावर से एक तूफान से सर्कल क्रिएट करते हैं जिसके अंदर एक भट्टी होती है। लियू बताते हैं कि आत्मिक चेतना को बलपूर्वक सक्रिय करना संभव है। अगर तुम रक्त परिवर्तन क्षेत्र की उच्चतम अवस्था तक पहुंच गए हो तो इस भट्टी को उठाओ, सब कुछ अपने आप याद आ जाएगा। शिहाओ कहता है कि इस भट्टी को उठाने से कोई फर्क नहीं पड़ता। यूनफेंग लियू से पूछते हैं कि यह भट्टी कितनी भारी है, तो लियू बताते हैं कि इसका वजन एक लाख केटी है। यूनफेंग कहते हैं कि रक्त परिवर्तन क्षेत्र की अधिकतम पचास हजार केटी का ही भार उठा सकती है और मैंने इस बारे में कभी नहीं सुना। क्या यह शिहाओ के लिए बहुत कठिन काम नहीं है? तो लियू शिहाओ से कहते हैं कि मुझे पता है कि यह वास्तव में कठिन काम है, मगर तुम इस भट्टी को उठाने का काम करते हो तो तुम्हें बहुत लाभ होगा। शियाओ यूनफेंग को माओ क्यू देखकर कहता है कि मैं सब समझता हूँ, मुझे ये काम करने दीजिए। और वो भट्टी को उठाने के लिए जाता है, मगर वो भट्टी के पास नहीं जा पाता और भट्टी में से निकल रही ऊर्जा से टकराकर वो नीचे गिर जाता है। यूनफेंग उससे पूछते हैं कि क्या तुम्हें चोट लगी है? शियाओ कहता है कि मैं ठीक हूँ, मुझे भट्टी उठानी है जिससे मुझे पता चल जाए कि मेरे मोम डैड कहाँ पर है। वहीं शियाओ प्राचीन शेर की हड्डी के खजाने के साथ ध्यान लगाने की कोशिश करता है, मगर माओ क्यू और जियोंग उसे ऐसा नहीं करने देते। शियाओ उनसे कहता है कि तुम बस बैठे रहो और उनके पीछे चला जाता है। वहीं अगले दिन शियाओ अपने दोस्तों के साथ मिलकर पानी के अंदर यूनिकॉर्न का शिकार करने के लिए जाता है, मगर एक यूनिकॉर्न शिहाओ की सांस लेने वाली बांस की नली को अपने मुंह से पकड़ लेता है, जिसकी वजह से वो पानी में ज्यादा देर तक अंदर नहीं रुक पाता और बाहर निकलता है। उसे देखकर यूनिकॉर्न भड़क जाते हैं, मगर शियाओ यूनिकॉर्न के ऊपर बैठने की कोशिश करता है, मगर यूनिकॉर्न उसे अपने ऊपर नहीं बैठने देता और उसे उछाल देता है। मोआ क्यू यूनिकॉर्न के पास जाता है, मगर यूनिकॉर्न उसे लात मारकर नीचे गिरा देता है और वहाँ से चला जाता है। यूनिकॉर्न की पावर से शिहाओ और माओ क्यू दोनों को शौक लगता है और वो जमीन पर पड़े होते हैं। शियाओ सोचता है कि यह जाना पहचाना एहसास है। वहीं शियाओ फिर से प्राचीन शेर के खजाने को लेकर ध्यान लगाता है, तभी उसे पता चलता है कि इस खजाने से बिजली और चमक निकलती है। वो शियाओ उसकी पूरी पावर को पूरी तरह से नहीं समझ सकता, मगर ये उसकी बॉडी को मिलाने के लिए काफी थी और इस वजह से वो यूनिकॉर्न पर अपना कंट्रोल कर पाता है। शियाओ फिर से भट्टी के पास जाने की कोशिश करता है, मगर वो इस बार भी उसके पास नहीं जा पाता और शौक लगने की वजह से दूर जाकर गिरता है। शिहाओ कुछ भी करके भट्टी को उठाना चाहता था, इसीलिए वो फिर से ध्यान लगाकर अपने आप को मजबूत बनाता है और एक बार फिर से भट्टी के पास जाकर उसे उठाने की कोशिश करता है, मगर वो इस बार भी फेल हो जाता है। लेकिन शियाओ हार नहीं मानता और इस बार अपने आप से कहता है कि सब ठीक होना चाहिए। शिहाओ अब काफी बड़ा हो चुका था और कई सालों के अभ्यास के बाद वो भट्टी तक पहुंच जाता है। यूनफेंग बताते हैं कि भगवान लियू के सामने शिहाओ रक्त परिवर्तन क्षेत्र के उच्चतम शिखर को पार करने वाला है। शिहाओ भट्टी के पास जाकर अपनी पूरी ताकत से भट्टी को उठा लेता है और भगवान लियू से कहता है कि मेरे मोम डैड कहाँ है। तभी भट्टी के ऊपर प्राचीन शेर की आत्मा आ जाती है। भगवान लियू शिहाओ को कुछ याद दिलाने की कोशिश करते हैं। शिहाओ को वो महल दिखाई देता है। फिर हम वो महल में शिहाओ को रोता देखते हैं जो अपने मोम डैड के साथ जाने के लिए जिद करता है। तो उसकी माँ उसे कहती है कि तुम्हें अपनी आंटी की बात सुननी होगी और अब से उनके साथ रहना होगा। तभी शिहाओ की आंटी कहती है कि तुम चिंता मत करो, मैं शिहाओ की अच्छे से देखभाल करूंगी। तभी जिलिंग के दादा कहते हैं कि कबीले के एक आदमी को तुम्हारे पिता दिखे थे, हमने उनकी तलाश करने के लिए एक आदमी को भेजा है, तुम ज्यादा चिंता मत करो। जिलिंग कहता है कि डेड एक दिन भी घर नहीं आए, अभी आपको और बाकी के सभी बड़े लोगों को शिहाओ की देखभाल करने के लिए परेशान करना पड़ रहा है, उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ। शिहाओ की माँ उसे कहती है कि तुम चिंता मत करो, मैं जल्दी आऊंगी और वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। शिहाओ उनके पीछे दौड़ता है और फिर रुक जाता है। तभी शी जो कि शिहाओ की आंटी का लड़का है, उसके एक आंख के अंदर एक और आंख होती है। वो शिहाओ को देखकर अपनी माँ को पास बुलाता है। उसकी माँ उसे कहती है कि तुम हमेशा अपने भाई को घूरते क्यों हो। शी कहता है कि मैंने अपनी दूसरी आंख से शियाओ के शरीर की हड्डियां देखी, उसके हड्डी में ऋण बहुत जटिल है जो कि रहस्यमय और जिसकी हम उम्मीद भी नहीं कर सकते।
शी की माँ उसे कहती है कि क्या ये सच है, तुमने गलत तो नहीं देखा। वो बताता है कि हंड्रेड परसेंट सही है कि शिहाओ के पास सुप्रीम बोन है। यह सुनकर उसकी माँ काफी हैरान होती है और उसे किसी को इस बारे में बताने से मना करती है। गॉडेस लियू शिहाओ को बताती है कि तुम्हारे दादा को ढूंढने के लिए तुम्हारे मोम डैड खतरनाक पहाड़ों और नदियों के बीच यात्रा की, मगर तुम्हारे दादा के निशानों को समझना उनके लिए मुश्किल था, इसीलिए उनका पता लगाने के लिए उन्होंने महीने बाहर बिताए। वहीं शी होम यार्ड में शिहाओ अपनी आंटी से कहता है कि क्या हम क्रेन देखने जा रहे हैं, तो उसकी आंटी उसे कहती है कि मैं तुम्हें आज ही क्रेन दिखाने ले जाऊंगी। ये सुनकर शिहाओ काफी खुश होता है। शिहाओ की आंटी उसे खुफिया जगह पर ले जाती है, जिसे देखकर शिहाओ कहता है क्या आप मुझे यहाँ क्यों लाई हो, क्या आप मुझे क्रेन नहीं दिखाना चाहते? तो उसकी आंटी कहती है कि पहले तुम इसे देख लो, उसके बाद मैं तुम्हें क्रेन दिखाऊंगी। शिहाओ की आंटी उसे वो पैलेस के तहखाने में ले जाती है और अंदर से दरवाजा भी बंद कर लेती है और अपने बेटे से कहती है कि तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। तभी शिहाओ कहता है कि आंटी क्रेन कहाँ है, तो उसकी आंटी अपने मैजिक से उसे एक क्रेन बनाकर दिखाती है जो अचानक से शिहाओ के अंदर चला जाता है। शिहाओ की आंटी एक आदमी से कहकर शिहाओ की सुप्रीम बोन निकालने को कहती है। वो आदमी शिहाओ को अपने पावर से बांध देता है और सुप्रीम बोन को निकालने की कोशिश करता है। शिहाओ की आंटी कहती है कि मेरा बेटा शी का जन्म दो आंखों के साथ हुआ था, इसीलिए दुनिया के सभी दुर्लभ खजाने उसके पास होने चाहिए, लेकिन ये तुम्हारे अंदर है जो कि एक गलत जगह बड़ा हो रहा है, इसीलिए आज इसे अपनी सही जगह लौटा देना चाहिए। वो आदमी शिहाओ के सीने में चाकू चुबाकर उसके अंदर से हड्डी निकालने लगता है। शिहाओ दर्द में कहता है कि चाची मुझे दर्द हो रहा है, मैं अब क्रेन नहीं देखना चाहता हूँ। मगर तब तक उसकी बॉडी से वो सुप्रीम बोन निकाल कर शी के अंदर डालने लगता है। शी की माँ उसे कहती है कि मैंने वो प्राचीन किताब पढ़ी है, तुम्हें इससे कोई खतरा नहीं है, तुम और भी पावरफुल बन जाओगे, तुम्हें अब उच्चतम शिखर पर कदम रखने से कोई नहीं रोक सकता। तभी तहखाने के बाहर लोलुपता नाम की एक लड़की आती है। वो ये सब देख लेती है और भागकर इस बारे में युवा मास्टर को बता देती है। युवा मास्टर गुस्से में वहाँ आते हैं और तहखाने के गेट को तोड़ देते हैं और अपनी पावर से शियाओ के आंटी को अपने पास खींचकर उसका गला पकड़ लेते हैं और उसे मारने की धमकी देते हैं। तभी उस औरत का पति शी युआन आता है और युवा मास्टर से कहता है कि तुम जल्दबाजी में फैसला मत लो। तभी शी अपने गले पर चाकू रखकर कहता है कि अगर तुमने मेरी माँ को मारा तो मैं भी अपनी जान ले लूंगा। लोलुपता देखती है कि शिहाओ काफी छोटा और कमजोर हो गया है क्योंकि उसकी बॉडी से सुप्रीम बोन निकल गई थी और उसे अपनी गोद में उठा लेती है। वहीं वो महल में सभी युवान के परिवार को सजा दिलाने के लिए इकट्ठा होते हैं। युवा मास्टर वो महल के लीडर से कहते हैं कि इन दोनों माँ बेटों को जल्दी से सजा दी जाए। तो वो लीडर कहते हैं कि इस समस्या को आराम से निपटाने की जरूरत है। शी कबीले के प्राचीन नियम है कि सब मिलकर डिसाइड करेंगे कि हमें आगे क्या करना है। तो युवा मास्टर कहते हैं कि अपने ही भाई को सताया, इस शी कबीले को इसने विशाल शी एम्पायर बनाने की नींव रखने की कोशिश है।
इसीलिए ये बगावत बर्दाश्त नहीं करनी चाहिए। तभी दूसरा आदमी कहता है कि शियाओ सुप्रीम बोन के साथ पैदा हुआ था, ये मेरे शी कबीले के लिए एक आशीर्वाद था, लेकिन उसे उसके ही परिवार ने मार डाला। इस औरत को तो अभी फांसी देना चाहिए। She युआन कहता है कि दोनों बुज़ुर्ग चिंता न करें, अब सुप्रीम बोन शी के साथ जुड़ गई है, अब काफ़ी देर हो गई है। तो युवा लीडर कहते हैं कि शी से सुप्रीम बोन फिर से लेकर शियाओ की बॉडी में डाल दो, जो शियाओ से जुड़ा है उसे तुम नहीं ले सकते। She युआन कहता है कि युवा मास्टर अब आप ही देख लो, शियाओ काफ़ी कमज़ोर हो गया है, अब वो फिर से सुप्रीम बोन कैसे प्राप्त करेगा। तभी एक आदमी कहता है कि अगर हम ऐसा नहीं कर सकते तो इस औरत और इसके बच्चे का नियम के अनुसार सर काटना होगा। पास खड़े एक मास्टर कहते हैं कि शी भी एक बच्चा है, इस समस्या का उससे कोई लेना देना नहीं है। शी में भी एक प्राचीन पृष्ठ के रूप में क्षमता थी, ये फ्यूचर में सभी जातियों पर विजय प्राप्त कर सकता है। युवा मास्टर she युआन से कहते हैं कि क्या शी तुम्हारी तरफ़ है, क्योंकि वो तुम्हारी रक्षा करना चाहते हैं। तो she युआन कहता है कि मैंने शिवंशों के हितों को पहले रखा है, कभी पक्षपात नहीं किया। और वो लीडर से इंसाफ देने के लिए कहता है तो वो लीडर कहते हैं कि शिहाओ पहले ही सुप्रीम बोन को रखने के लिए असमर्थ था, लेकिन शी कबीले की सुप्रीम बोन को इस वजह से खत्म नहीं होने देना चाहिए, इसीलिए शी वंश स्वाभाविक रूप से शिहाओ की भरपाई करेगा और वहाँ से चले जाते हैं। उनका मतलब था कि शिहाओ अभी सुप्रीम बोन को अपने पास नहीं रख सकता, इसीलिए सुप्रीम बोन के लायक शी है। वहीं शी जिलिंग को पता चलता है कि उसके बेटे के साथ कुछ बुरा हुआ है, इसीलिए अपनी पत्नी के साथ वहाँ से वो महल की तरफ़ निकलता है। लोलुपता जब शिहाओ को वो महल से लेकर भाग रही थी, तभी शी जिलिंग अपनी पत्नी के साथ वहाँ जाते हैं। वो उन्हें शिहाओ के साथ हुए हादसे के बारे में सब कुछ बताती है। यह सब सुनकर शिहाओ की माँ रोने लगती है और जिलिंग को भी इस बात से काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है और वो कहता है कि तुम्हारे पिता इस बात का बदला कौन से लेंगे और वो शियाओ को गोद में लिए वो महल के अंदर जाने लगते हैं। सैनिक उसे रुकने को कहते हैं तो जिलिंग उनसे कहता है कि जब मेरा बेटा मुसीबत में था तब तुम सब कहाँ थे। सैनिक जिलिंग को रोकने आते हैं, मगर वो अपनी पावर के इस्तेमाल से सभी को एक ही बार में मार डालता है। तभी वहाँ she युआन आता है जो जिलिंग से कहता है कि सुप्रीम बोन को शी के अंदर डाला गया है, अगर तुम इस बात के लिए कुछ पैसे लेना चाहते हो तो हम बात कर सकते हैं, मगर तुम कभी मेरे कुल में धूम मत मचाना। जिलिंग कहता है कि मेरे बेटे की सुप्रीम बोन ले ली और उसे कुचल दिया, ये सभी बातें इस कबीले के लिए अपमान बन गई है। ये शब्द अब तुम्हें शोभा नहीं देते। तुमने मेरे बेटे की सुप्रीम बोन को कुचल दिया, इसके लिए तुम्हें तुम्हारी सौ हड्डियाँ मुझे देनी होगी। She युआन कहता है कि अब तुम शैतान के वंश की तरह हो गए हो। तो जिलिंग कहता है कि अगर इंसाफ पाने के लिए शैतान बनना पड़े तो आज मैं शैतान बन जाऊँगा। किन यिनिंग जो की शिहाओ की माँ है, वो भी अपनी पावर से उन पर हमला कर रहे सैनिकों को मारती है। जीलिंग शियाओ को अपने पेट पर बांधकर युआन से लड़ते हैं। युआन जीलिंग को हराने के लिए अपनी व्हाइट टाइगर पावर का इस्तेमाल करता है। उसे रोकने के लिए जीलिंग भी अपनी ड्रैगन पावर का इस्तेमाल करता है। जीलिंग की पावर काफ़ी ज़्यादा होती है और वो युआन को दूर फेंक देता है। जब युआन को लगता है कि वो जीत नहीं सकता तो अपनी पत्नी को जीलिंग के सामने लाकर कहता है कि मैं इसे तुम्हारे सामने छोड़ रहा हूँ, मगर तुम मुझे जाने दो। कि निंग उसे कहती है कि तुम भी एक माँ हो, फिर तुम मेरे बेटे को कैसे मार सकती हो? तो शियाओ की आंटी कहती है कि हम सब अपने बच्चों के लिए ही सब कुछ करते हैं, इन सब में तुम्हारे बेटे का दोष है, उसे सुप्रीम बोन के साथ विकसित नहीं होना चाहिए था। यह सुनकर जिलिंग को गुस्सा आता है और वो अपनी पावर से उसे दूर फेंक कर उसे बाले से मार देता है। वो मरते हुए जिलिंग से कहती है कि पूरा यू कबीला तुम्हें यहाँ से जाने नहीं देगा। अपनी माँ को मरता देख शी जिलिंग के ऊपर हमला करने की कोशिश करता है। जिलिंग उसे रोककर मारने वाला होता है। तभी वो लीडर आकर जिलिंग के ऊपर हमला करते हैं और उसे कहते हैं कि अब रुकने का समय है। जिलिंग अपने बाले को फिर से हाथ में लेकर वो लीडर से कहता है कि क्या आप एक निष्पक्ष नेता नहीं है? वो लीडर कहते हैं कि जिलिंग मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं तुम्हारे बेटे के सुप्रीम बोन को दस साल में लौटा दूँगा। क्या हम इस बात को यहीं खत्म नहीं कर सकते? जिलिंग कहता है कि मैं बस इतना चाहता हूँ कि तुम मेरे बेटे की सुप्रीम बोन वापस लौटा दो और फिर से शी को मारने के लिए उसे पकड़ लेता है। वो लीडर जिलिंग के ऊपर हमला करके शी को अपने पास बुला लेते हैं। यह देखकर जिलिंग कहता है कि आप ठीक से अपना काम नहीं करते, आज मैं अपना न्याय खुद लेकर रहूँगा। तो वो लीडर शी से कहते हैं कि मैं शी जिलिंग को हराने के लिए तुम्हारी पावर का इस्तेमाल करना चाहता हूँ और अपनी पावर से शी को हवा में उड़ाते हैं और से कहते हैं कि मैं पावर से तुम्हारी आँख और सुप्रीम बोन को एक्टिवेट करूँगा, जिसे तुम्हें सहन करना होगा। तभी शी की आँखों में से एक रोशनी निकलती है, जिससे कि जिलिंग और उसकी पत्नी के आसपास बड़ी सी चेन आ जाती है और सभी सैनिक अपने सर के ऊपर घूम रहे बवंडर में चले जाते हैं। ये सब देखकर युवान कहता है कि सुप्रीम बोन की ताकत बहुत मज़बूत थी, ये रियल में स्थिति को मज़बूत बना सकता है। वो लीडर जिलिंग से कहते हैं कि मैं तुम्हें आखिरी मौका दूँगा, लेकिन जिलिंग कहता है कि मुझे मेरे बेटे के लिए न्याय चाहिए। ये सुनकर वो लीडर अपनी पावर को प्रेस करते हैं, जिससे कि जिलिंग के आसपास आसमान के बवंडर से रिंग उतरने लगती है, जिसे रोकने के लिए जिलिंग अपनी ड्रैगन पावर को एक्टिवेट करता है और वहाँ एक तेज रोशनी निकलती है, मगर ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। शिहाओ ये सब सुनकर काफ़ी डर जाता है और उसकी आँख में आँसू आ जाते हैं। वो पूछता है कि उसके बाद मेरे माँ बाप को क्या हुआ? तो यूनफेंग बताते हैं कि उस समय तुम्हारे मोम डेट को शी साम्राज्यों की पैतृक भूमि, यानी कि उनके पूर्वजों की भूमि से निकाल दिया था। यूनफेंग बताते हैं कि हमारे पूर्वजों द्वारा दिए गए नक्शों के आधार पर उन्हें हमारा पत्थर गाँव मिला था। उनका कहना था कि स्टोन विलेज ही असली पुश्तैनी ज़मीन है, इसीलिए उन्हें लगा कि तुम सिर्फ़ यहीं ठीक हो सकते हो। और इसके अलावा तुम्हारे मोम डैड इस बात से भी परेशान थे कि युवान फिर से उनका ठिकाना ना ढूंढ ले, इसीलिए वो दूसरी पैतृक भूमि पर चले गए। तो शियाओ कहता है कि मैं अपने मोम डेट को ढूँढने के लिए दूसरी पैतृक भूमि पर जाऊँगा। यूनफेंग बताते हैं कि वहाँ जाने का कोई रास्ता नहीं है, वो ज़मीन यहाँ से तीन लाख मील दूर है। उस समय तुम्हारे मोम डेट ने महान जंगल से गुजरने से पहले कई कठिनाइयों और खतरों का अनुभव किया। भले ही तुम कोई साधारण आदमी नहीं हो, पर तुम कभी अकेले जाने की मत सोचना, क्योंकि तुम अकेले वहाँ नहीं जा पाओगे। शियाओ कहता है कि सालों बीत गए, मैंने हमेशा से मोम डेट के बारे में सोचा है और अब मेरे पास उन्हें फिर से देखने का मौका है। मैंने उन बातों को सुना है जब उन्होंने वो बातें मेरे लिए कही थी। ये सब सुनकर मैं काफ़ी उदास महसूस कर रहा हूँ। मैं उन्हें मिलकर बताना चाहता हूँ कि पिछले कुछ सालों में मैंने हर पल को एंजॉय किया है। यूनफेंग कहते हैं कि मैं तुम्हें अब नहीं पकड़ सकता, इसीलिए तुम्हें अपनी देखभाल अच्छे से करनी होगी। और शियाओ को खजाना देते हैं, जिसे लेकर शियाओ कहता है कि अस्थि खजाना क्या है। तो यूनफेंग बताते हैं कि दशकों पहले भारी बारिश और बिजली अर्थ पर गिर गई, तभी गोडेस लियो और एक खजाने की हड्डियाँ आकाश से गिरी। शियाओ पूछता है कि गोडेस लियो के साथ गिरी है तो आखिर है क्या? तो गोडेस लियो कहती है कि ट्रू प्रीमोडियल रिकॉर्ड्स रून्स का सही अर्थ बताते हैं, ये तुम्हारे ध्यान लगाने के लिए काफ़ी उपयोगी है, तुम इसे रक्त परिवर्तन दायरे का उपयोग करके समझ सकते हो। तो शियाओ कहता है कि ठीक है, फिर मैं निश्चित रूप से इसे अच्छी तरह से सीखूँगा। यूनफेंग कहते हैं कि मैं तुम्हारी जो ज़रूरत होगी उन्हें पूरा करूँगा और वहाँ से चले जाते हैं। गॉडेस लियो शियाओ को बताती है कि तुमने अपनी सुप्रीम बोन खो दी है, क्या तुम इस बात से नफरत नहीं करते कि शी ने अपने कौशल से पूरी दुनिया को चौंका दिया है? शियाओ कहता है कि वो बस एक हड्डी है जो सबसे मज़बूत आदमी का निर्धारण करने के लिए है और एक हड्डी से यह निर्धारित नहीं होता कि कौन सबसे ज़्यादा मज़बूत है। मैं खुद एक एक कदम बढ़ाकर आगे जाऊँगा। गॉडेस लियो कहती है कि मुझे पता है तुम ऐसा कर सकते हो, इसीलिए मैं तुम्हें एक सीक्रेट बताती हूँ। क्या तुमने कभी मुरझाए पौधे को फिर से खिलता देखा है? ये सुनकर शियाओ समझ जाता है कि उसके अंदर की सुप्रीम बोन को फिर से जीवित किया जा सकता है। तो लियो कहती है कि तुम्हें याद रखना होगा कि तुम्हारा जीवन खतरे में होगा, क्योंकि सुप्रीम बोन को दोबारा बनाना सीमाओं को पार करने के लिए बाध्य है। शियाओ ध्यान लगाकर अपनी सुप्रीम बोन को फिर से एक्टिवेट करने की कोशिश करता है और एक घने जंगल के अंदर चला जाता है। तभी उसके ऊपर एक व्हाइट टाइगर हमला करता है जो कि पहले से घायल था। व्हाइट टाइगर अपनी पावर से शियाओ को हवा में उड़ा देता है, लेकिन शियाओ अपनी पावर का इस्तेमाल करके उसे दूर फेंक कर मार देता है। शियाओ व्हाइट टाइगर के पास जाकर कहता है कि अब तुम्हारी खजाने की हड्डी मेरी हुई। तभी व्हाइट टाइगर एक बार फिर से ज़ोर से चिल्लाता है और मर जाता है। शियाओ देखता है कि व्हाइट टाइगर ने अपने खजाने की हड्डी को खत्म कर दिया। इस बात से शियाओ थोड़ा उदास होता है। तभी वहाँ हुआ लिंगर आती है और वो शियाओ से कहती है कि मेरा शिकार था, देखा नहीं तुमने, मैंने उसे घायल किया था। शियाओ कहता है कि हमारे महान जंगल के नियमों के अनुसार जो शिकार को मारेगा वही उस शिकार का मालिक होगा, लेकिन तुमने इसे मारने में काफी मेहनत की है तो मैं तुम्हें इसकी पूंछ दे सकता हूँ। हुआ लिंगर कहती है कि मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें सबक सिखाना होगा। तभी वो वे बंदर को देखती है। शियाओ कहता है कि तुम इसे क्या देख रही हो, ये माओ क्यों मेरा है। हुआ लिंगर शियाओ के पास दूध की बोतल देखकर कहती है कि तुम तो वही छोटे बच्चे हो जो जानवरों का दूध पीना पसंद करते हैं। शियाओ से पूछता है कि तुम कौन हो और मुझे कैसे जानती हो। तभी वह लिंगर अपने पंख निकाल कर दिखाती है, जिसे देखकर नियान कहता है कि तुम तो वही फायर ड्रैगन गर्ल हो, तुम इतनी मोटी कैसे होती जा रही हो। ये सुनकर हुआ लिंगर गुस्सा होती है और शियाओ के ऊपर हमला करती है, जिससे कि पेड़ पर आग लग जाती है। शियाओ कहता है कि तुम अपनी आँख को बंद करो, इस जंगल को जलने मत दो। वे बंदर एक पत्थर से खेलता है और दोनों को लड़ते देख काफी खुश होता है। जहाँ हुआ लिंगर शियाओ के ऊपर हमला करती है, तभी उनके ऊपर जमीन से एक फायर ड्रैगन निकलकर हमला करता है। शियाओ, हुआ लिंगर, वे बंदर और अपने यूनिकॉर्न हॉर्स जियो बाई के साथ वहाँ से भागने लगते हैं। तभी हुआ लिंगर रुककर शियाओ से कहती है कि तुम किससे डरकर भाग रहे हो, वो बस एक ड्रैगन है, मैं उसे आसानी से मार सकती हूँ। और अपने पंखों को एक्टिवेट करके उसके ऊपर आके गोलों से हमला करने लगती है। उसके हमले से ड्रैगन काफी गुस्सा होता है और अपनी फायर पावर से हुआ लिंगर को जलाने की कोशिश करता है, मगर शियाओ आकर उसे बचा लेता है और सोचता है कि ये ड्रैगन बहुत पावरफुल है, इसे नॉर्मल हमलों से नहीं हराया जा सकता, इसीलिए वो अपनी प्राचीन शेर की ट्रिक को एक्टिवेट कर लेता है और उस ड्रैगन को मार देता है, लेकिन वो भी बेहोश हो जाता है। हुआ लिंगर जब उसे होश में लाने की कोशिश करती है तो उसे अपनी माँ की तरह लगती है। हुआ लिंगर शियाओ को एक अंडा पीने को देती है और कहती है कि तुम्हें जल्दी ठीक कर देगा। शियाओ कहता है कि मैं अंडा नहीं खा सकता, मैंने जीवन से वादा किया था कि मैं पक्षी के अंडे नहीं खाऊंगा। हुआ लिंगर पूछती है कि जीवन कौन है, तो शियाओ कहता है कि वो बचपन से मेरे साथ बड़ी हुई है और उसकी आवाज काफी कोमल है। तो हुआ लिंगर नाराज होकर कहती है कि जीवन में ऐसा क्या खास है, मैं उसके बारे में नहीं सुनना चाहती। और शियाओ से कहती है कि मैं कुछ नहीं जानती, तुम्हें अंडा खाना होगा। तो शी अंडे को माओ क्यू की तरफ फेंक देता है। लिंगर इस बात से और ज्यादा नाराज होकर रोने लगती है। वे बंदर शियाओ को कुछ इशारों में समझाता है कि तुम्हारे बेहोश होने के बाद लिंगर ने तुम्हारा ख्याल रखा, जिसकी वजह से शियाओ उस अंडे को पी लेता है और लिंगर से कहता है कि इसका स्वाद बहुत अच्छा था, पर इसमें एक चीज की कमी है। लिंगर पूछती है कि बताओ इसमें क्या कमी है, तो शियाओ अपनी जेब में से एक डिब्बी निकालता है और कहता है कि परिवार के मुखिया के दादा का ये एक स्पेशल मसाला है, इसे मांस या अंडे किसी में भी मिला लो, यह उसका स्वाद और भी बढ़ा देता है। और शियाओ उस अंडे में मसाला डालकर हुआ लिंगर को पीने को कहता है। वहीं रात में वे बंदर और जियो भाई रात में उस अंडे के छिलके के साथ खेलते हैं। तभी वहाँ वो पक्षी आ जाती है जिसका वो अंडा था।
और शिहाओ और उसके साथियों के ऊपर हमला करके उन पर पत्थर डालती है। शिहाओ सभी को लेकर वहाँ से भागने लगता है और वह लिंगर से पूछता है कि पक्षी हम पर हमला क्यों कर रहा है? तो लिंगर कहती है कि पहले हमने हमला किया था क्योंकि हम उसका अंडा खा चुके हैं। पक्षी अपनी पावर से शियाओ और उसके साथियों पर हमला करता है, इसीलिए शियाओ जियो भाई को नदी में छुपने को कहता है। लिंगर कहती है कि हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि ये ताई नदी है, हम इसमें जमकर मर सकते हैं। मगर जियो भाई तब तक पानी में कूद जाता है, बट पानी के अंदर जाने की कोशिश करती है मगर ऐसा नहीं कर पाती क्योंकि उसके पंजे पानी को छूते ही जमने लगते हैं। पानी के अंदर हुआ लिंगर बेहोश हो जाती है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।
गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.